हे गाइस, तो देखो आज हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली 10.17 के सवालों को। यहाँ पर सबसे पहला जो हमारा सवाल लिखा है वो यहाँ पर लिखा है सिद्ध कीजिए कि आई कैप, जे कैप तथा के कैप और यहाँ बराबर एक, ये आपको सिद्ध करना है, ठीक। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ किस प्रकार से आपको ये जो त्रिगुणन है इसको कैसे आपको करना है, ठीक। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो ये जो अदिश त्रिगुणन होता है जिसको इंग्लिश में बोलते हैं स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, ठीक। ये क्या होता है, जैसे कि यहाँ पर वेक्टर ए लिखा है, वेक्टर बी लिखा है, वेक्टर सी लिखा है, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, वेक्टर ए डॉट यहाँ पर vector B cross vector C, ठीक। या फिर आप इसी चीज़ को ऐसे भी लिख सकते हो कि इन दोनों को क्रॉस कर दो और इसको डॉट में कर दो, ठीक। यानी कि A cross B, vector A cross vector B और डॉट में वेक्टर सी, ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक। तो यानी इस प्रकार से आप लिख सकते हो। अगर इसका वैल्यू निकालना हो तो सिंपल सी बात है, जैसे वेक्टर ए बराबर कुछ ना कुछ दिया रहेगा, वेक्टर बी बराबर और वेक्टर सी बराबर, मतलब इन सब के बराबर कुछ ना कुछ दिया रहेगा। तो आपको जैसे कि यहाँ पर इसके बराबर मान लो वेक्टर ए के बराबर यहाँ पर टू आई कैप दे दिया जाए और जे कैप दे दिया जाए, प्लस में थ्री के कैप दे दिया जाए, ठीक। इसी तरीके से वेक्टर बी के बराबर दे दिया जाए, तो क्या होगा कि सबसे पहले आप वेक्टर, वेक्टर बी और वेक्टर सी का क्रॉस प्रोडक्ट निकाल लो। निकालने के बाद उसका आप डॉट प्रोडक्ट कर दो किसके साथ, वेक्टर ए के साथ, ठीक। तो इस तरीके से आप इसका वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक, यानी ए बी सी का। तो अगर और यहाँ पर अगर मतलब कि देखो अगर आप ऐसे नहीं निकालना चाहिए, आप इसका यानी कि डायरेक्ट निकालना चाहते हैं तो vector A vector B vector C बराबर जो दिया हो, जैसे कि मान लो वेक्टर बी के बराबर यहाँ पर आई कैप जे कैप और प्लस में यहाँ पर के कैप दे दिया गया, दे दिया गया हो, और वेक्टर सी बराबर मान लो यहाँ पर आ, मान लो यहाँ पर सी वन आई कैप और प्लस में सी टू जे कैप और मान लो सी थ्री यहाँ पर के कैप, ऐसे मान लो दिया हुआ है, ठीक। तो और यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि vector A vector B vector C इसका वैल्यू निकालो, ठीक। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, इसके लिए सिंपल सी बात है, आ, इस प्रकार से आपको जैसे आप डायरेक्ट निकालना चाहते हो तो आपके पास दो तरीका है। देखो चाहो तो आप डायरेक्ट निकालना चाहते हो तो यहाँ पर आ, इस प्रकार से निकाल सकते हो जैसे हम बताने जा रहे हैं, ठीक। और उसके बाद अगर डायरेक्ट आप नहीं निकालना चाहते, ऐसे निकालना चाहते हो तो सबसे पहले बी और सी इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट निकाल लीजिए, जो आए उसको आप इसके साथ डॉट गुणा कर दीजिए, ठीक, ए वेक्टर ए के साथ, तो भी आपका आंसर आ जाएगा। या फिर आप ए क्रॉस बी निकाल लो और डॉट गुणन कर दो यानी सी के साथ, वेक्टर सी के साथ, तो भी आप इसका वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक। या फिर आप इसका वैल्यू डायरेक्ट निकालना चाहते हो, आपके इसी आज मतलब इसी तरीके से आपके पास vector A vector B vector C का वैल्यू है और आप डायरेक्ट निकालना चाहते हैं, तो कैसे निकालना, सबसे पहले यानी कि ये क्या है, आपको निकालना क्या है, A vector A vector B और वेक्टर सी। अच्छा, इसको इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, यहाँ पर बीच में मतलब कामा भी लगा सकते हैं, जैसे कि vector A comma vector B comma vector C, ठीक, ऐसे भी करके लिखा जा सकता है, ठीक। तो इसको हम लोग हमेशा क्या करते हैं, बड़े ब्रैकेट के अंदर ही लिखते हैं, ठीक। तो ये है। अब यहाँ पर क्या है, वेक्टर ए, वेक्टर ए में आई कैप का जो गुणांक है उसको आपको यहाँ पर लिख देना है। गुणांक का मतलब इसके आगे जो लिखा है, ठीक। उसके बाद इसके आगे कितना लिखा है, कुछ नहीं लिखा तो जे कैप मतलब एक मान लीजिए, ठीक। तो यहाँ पर एक लिख दो और इसका गुणांक कितना है, तीन है, तीन लिख दो। उसके बाद फिर बी, बी का गुणांक कितना है, बी में आई का गुणांक कितना है, एक है। उसके बाद इसका गुणांक कितना है, एक है, इसका भी गुणांक कितना है, एक है। इस तरीके से यहाँ पर देखना है कि आई कैप के यहाँ पर गुणांक कितना है, सी वन है, फिर सी टू है, फिर सी थ्री है, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हो C one C two C three, ठीक। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए और सॉल्व कर लेंगे तो आपको जो आंसर आएगा वो डायरेक्ट इसका वैल्यू हो जाएगा, ठीक। या फिर आप, हमने बता दिया कि आपके पास दूसरा तरीका है, आप चाहो तो इन दोनों का डॉट क्रॉस प्रोडक्ट निकाल कर इसके साथ डॉट गुणन कर दो, ठीक। या फिर इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट निकाल कर वेक्टर सी के साथ गुणन कर दो। तो, तो ऐसे करके आप इसका वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक। और एक बात समझ लो कि जैसे कि यहाँ पर मान लो लिखा हुआ है, आ, इस प्रकार से मान लो लिखा हो, वेक्टर बी लिखा हो, क्रॉस में वेक्टर सी लिखा हो और उसके बाद में यहाँ पर डॉट में वेक्टर ए लिखा हो, ठीक। तो यहाँ पर इसका अदिश त्रिगुणन कैसे लिखोगे, इसको ऐसे लिखना है। सबसे पहले बी आपको दिख रहा है, फिर सी दिख रहा है, फिर ए दिख रहा है ना, तो ऐसे लिखना है वेक्टर बी, वेक्टर सी और वेक्टर ए, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा अदिश त्रिगुणन, ठीक। तो इस प्रकार से आपको लिखना है। इसी प्रकार से मान लो वेक्टर सी दिया हो और डॉट में यहाँ पर लिखा हो vector A cross vector B, ठीक। तो इसको, इसका जो अदिश त्रि, त्रि, त्रिगुणन जो लिखोगे वो कैसे लिखोगे, पहले सी है, फिर ए है, फिर बी है, तो इसको, इसको ऐसे ही लिखना, ठीक। ए सी बी सी ए और यहाँ पर बी लिखना, ठीक। इस प्रकार से आपको इसको अदिश त्रिगुणन लिखना, ठीक, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट ऐसे लिखना, ठीक। तो समझ गए ना इसको लिखने का तरीका, तो इस प्रकार से लिखा हो तो ऐसे लिखना है। और दूसरी बात यहाँ पर आपने समझा कि ए क्रॉस बी, ठीक, इसी को चाहो तो आप ऐसे लिख सकते हो, या फिर इसी को अगर आप लिखना चाहो तो इन दोनों का क्रॉस बना दो, इसको डॉट में लिख दो, ठीक, यानी vector A dot vector B cross vector C. तो इस प्रकार से आप इसको लिख सकते हो, ठीक, समझ गए ना। एक चीज़ और समझ लो कि यहाँ पर ये जो, यहाँ पर ये जो लिखा है ना आपका, जैसे कि यहाँ पर जो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट आपका लिखा होता है, vector A vector B vector C ऐसे लिखा है, ठीक। और मान लो कि यहाँ पर अगर इसके अंदर आपको इस सी को यहाँ पर लाना चाहते हैं और बी को यहाँ पर लाना चाहते हैं तो बेशक आप ला सकते हैं, लेकिन आपको माइनस चिन्ह लगाना पड़ेगा, ठीक। मतलब इनका जो चक्रीय क्रम है, अदिश त्रिगुणन का जो चक्रीय क्रम होता है, चक्रीय का मतलब जैसे ए बी सी ये जो क्रम से लिखे हैं, ठीक, इनका ये जो क्रम है अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं, लेकिन उसके आगे आपको माइनस लगा देना, ठीक। तो जैसे कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इसको हम लिख सकते हैं वेक्टर ए वेक्टर सी को हम बीच में कर सकते हैं, वेक्टर बी को बाहर कर सकते हैं, ठीक। या फिर हम यहाँ पर जैसे कि बी को यहाँ पर रखना चाहते हैं, ए को यहाँ पर रखना चाहते हैं, तो बेशक रख सकते हैं, लेकिन माइनस चिन्ह लगाना पड़ेगा, ठीक। वेक्टर बी बन जाएगा, ये वेक्टर ए बन जाएगा, वेक्टर सी बन जाएगा, ठीक। ये छोटी मोटी चीज़ें हैं, ये आपको याद रखना, ठीक। एक चीज़ और समझ लो कि यहाँ पर ये जो अदिश त्रिगुणन में अगर मान लो कि दो सदिश यहाँ पर बराबर हो गए, जैसे वेक्टर ए वेक्टर बी दोनों अगर बराबर हो गए, तो इस इस यानी इस जो अदिश त्रिगुणन ये जो आपका लिखा है इसका पूरी का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक। जैसे कि मान लो यहाँ पर वेक्टर ए लिखा है और यहाँ पर मान लो यहाँ पर भी वेक्टर ए लिखा है, यहाँ पर वेक्टर सी लिखा है, ठीक। तो इस अदिश त्रिगुणन का जो वैल्यू होगा अब जीरो हो जाएगा, ठीक। क्यों क्यों जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दो वेक्टर एक ही हैं, ठीक। मतलब अगर बराबर होते हैं दो वेक्टर तो अदिश त्रिगुणन का जो वैल्यू होता है वो जीरो होता है, ठीक। जैसे कि यहाँ पर मान लो वेक्टर सी लिखा है, यहाँ पर वेक्टर बी लिखा है, यहाँ पर वेक्टर सी लिखा है, ठीक। तो देखो यहाँ पर दो वेक्टर सेम है ना, तो इसलिए इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर जैसे वेक्टर बी है और उसके बाद वेक्टर ए है और फिर यहाँ पर वेक्टर बी है, तो देखो दो दो सदिश देखो यहाँ पर सेम है, इसलिए इसका वैल्यू कितना होगा, जीरो होगा, ठीक। तो समझ रहे हो ना आप इसको। अच्छा क्यों क्यों मतलब इसका वैल्यू जीरो होता है, क्योंकि देखो सिंपल सी बात है कि आप इसको ऐसे लिख सकते हो, ऐसे लिख सकते हो ए क्रॉस ए और यहाँ पर डॉट सी लिख सकते हो, ठीक। देखो आपको इसके पहले ही चैप्टर में आप समझ चुके हो कि यानी कि दो वेक्टर का जो क्रॉस प्रोडक्ट होता है वो कितना होता है, जीरो होता है। तो यानी ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो इससे गुणा करोगे जीरो हो जाएगा। इसलिए कह रहे हैं कि यहाँ पर दो वेक्टर अगर सेम हो गए तो इसका मतलब उसका वैल्यू जीरो हो जाएगा, ठीक। तो ये जो अदिश त्रिगुणन में अगर दो वेक्टर सेम है तो उसका वैल्यू जीरो, ठीक। ये चीज़ आप याद रखना। और एक चीज़ समझ समझ लो, एक समतली समझ लो, ठीक। चाहे एक एक समतली का मतलब होता है जब एक ही समतल में होता है उसको एक समतली बोलते हैं, ठीक। तो यहाँ पर जैसे कि आपसे बोल दिया जाए सवाल में कि वेक्टर ए, वेक्टर बी और वेक्टर सी एक समतली है, तो एक समतली है तो इनका जो त्रिक गुणन होगा वो कितना होगा, जीरो के बराबर होगा, ठीक। अगर इनका त्रिक गुणन अगर जीरो के बराबर है तो इसका मतलब ये क्या है, एक समतली है, ठीक। तो समझ गए ना चीज़ को। एक चीज़ और समझ लो, जैसे कि यहाँ पर वेक्टर ए बराबर कुछ दिया गया हो, ठीक, और उसके बाद वेक्टर बी बराबर कुछ ना कुछ दिया गया हो और वेक्टर सी बराबर कुछ ना कुछ दिया गया है, ठीक। और वहाँ पर आपसे बोला जा रहा है कि ये जो वेक्टर ए है, वेक्टर बी है, वेक्टर सी है, ये क्या है, अगर आपसे बोल दिया जाए कि ये कोर सदिश है, ठीक, किसी आ, मतलब जो समांतर षटफलक होता है उसका ये को, उसके ये कोर सदिश हैं। अगर किसी समांतर षटफलक के कोर सदिश दिए गए हों तो यहाँ पर इन सब का जो, जब आप इन सब का यानी कि अदिश त्रिगुण त्रिक गुणन निकालोगे तो वो क्या होगा, वो उस समांतर यानी कि यहाँ पर जो जैसे कि अगर vector A vector B vector C, ठीक, मतलब इनका जो अदिश त्रिगुणन निकालोगे ये क्या होगा, ये उस समांतर षटफलक का आयतन होगा। समझ रहे हो ना। अगर मतलब कह दिया जाए कि वेक्टर ए वेक्टर सी और वेक्टर बी ये क्या है, ये एक आ, मतलब समांतर षटफलक का आ, मतलब उसके कोर सदिश है, ठीक। तो अगर ऐसा कर दिया जाए तो ये क्या होते हैं, अगर इनका आप अदिश त्रिगुणन निकालोगे तो वो क्या निकल आएगा, वो उस समांतर षटफलक का आयतन होगा, ठीक। तो चलिए अब समझते हैं हम लोग इस प्रश्न वाले के सभी सवालों को। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर पहला है और सवाल नंबर में से एक में दो सवाल हैं, मतलब सवाल नंबर ए और सवाल नंबर बी, ठीक। तो यहाँ पर हमें देखो इसको हम कैसे बना लेंगे, तो यहाँ पर हम लोग ले देंगे लेफ्ट हैंड साइड, हम लोग मतलब इसको लेकर चलेंगे तो एक अगर आ जाएगा हमारा सिद्ध हो जाएगा सवाल, ठीक। तो यानी इसको हम लोग लिख सकते हैं आई कैप और डॉट में यहाँ पर इसको लिखेंगे जे कैप और क्रॉस में के कैप हो जाएगा, ठीक। तो देखो अब यहाँ पर चूंकि जे क्रॉस के इसके बराबर में क्या होता है, आई कैप होता है, ठीक। तो आई कैप होता है तो इसलिए हम लोग इसके स्थान पर क्या लिख देंगे, आई कैप, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा आई कैप और i cap dot i cap ये क्या होता है, इसके स्थान पर एक होता है, ठीक। तो यहाँ पर ये हमारा हो जाएगा राइट हैंड साइड और ये हो जाएगा हमारा प्रूफ हो जाएगा, ठीक। देखो I डॉट आई जो होता है वो क्या होता है, इसका वैल्यू एक होता है। इसी तरीके से अगर जे डॉट जे हो तो इसका वैल्यू एक होता है, के डॉट के हो तो इसका वैल्यू एक होता है। लेकिन अगर यहाँ पर इसका सदिश गुणन हो जाए, जैसे कि आई क्रॉस यहाँ पर अगर आई हो जाए तो वैल्यू जीरो हो जाता है, ठीक। यहाँ पर इस तरीके से अगर जे क्रॉस जे हो जाता है जीरो, अगर यहाँ पर के क्रॉस के हो जाता है तो जीरो हो जाएगा, ठीक। तो कहने का मतलब इनका जो अदिश गुणन होता है, मतलब डॉट वाला जो गुणन होता है वो एक होता है, लेकिन अगर इसी को अगर यहाँ पर इसका जो सदिश गुणन होता है वो जीरो हो जाता है, ठीक। आप ऐसे यहाँ पर समझ सकते हो, ठीक। उसके बाद यहाँ पर जे क्रॉस के इसके स्थान पर क्या होता है, आई कैप होता है। आई होप आप समझ समझते होंगे और आपको ये पता होगा, ठीक। तो चलिए सवाल नंबर बी देखते हैं। तो देखो सवाल नंबर हमारा बी ये है और यहाँ पर देखो इसको भी हमें सिद्ध करना है, तो हम लोग यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलते हैं, मतलब इसको लेकर चलते हैं, और अगर ये साठ आ गया तो हमारा आंसर सही हो जाएगा, वरना फिर आ, कोई बात नहीं, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आ, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं थ्री आई कैप और डॉट में यहाँ पर इसको लिख देंगे फोर जे और क्रॉस में फाइव के कैप, ठीक। और देखो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं थ्री आई कैप और डॉट में यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये पाँच चौक बीस हो जाएगा और उसके बाद में यहाँ पर हो जाएगा जे क्रॉस के, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री आई कैप और यहाँ पर हो जाएगा बीस हो जाएगा और जे क्रॉस के इसके स्थान पर क्या हो जाएगा, तो इसके स्थान पर जाएगा हमारा आई कैप हो जाता है, ठीक। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, बीस तेई साठ हो जाएगा और उसके बाद हो जाएगा आई कैप डॉट में आई कैप, ठीक। तो यहाँ पर इस i cap dot i cap इसका वैल्यू कितना हो, जा, हो जाता है, एक हो जाता है, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा साठ गुणे एक यानी साठ का नाम साठ हो जाएगा, ठीक। तो ये हमारा आ गया राइट हैंड साइड और इसी को हमें देखो लाना था तो ये हमारा सिद्ध हो जाएगा, ठीक। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर दो है। यहाँ पर आ, लिखा है यदि वेक्टर ए बराबर इतना है, वेक्टर बी बराबर इतना है और वेक्टर सी बराबर इतना है तो हमें इसका वैल्यू निकालना है, ठीक। अच्छा, इसका वैल्यू निकालना है तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, यानी वेक्टर ए और इसके बाद वेक्टर बी और ये हो जाएगा वेक्टर सी, ठीक। तो यहाँ पर और आपको मैंने बताया था कि इसका वैल्यू निकालने के लिए आप ऐसे डायरेक्ट निकाल सकते हो, ठीक। तो आपके पास दो तरीके हैं, चाहो तो आप पहले ए क्रॉस बी निकाल लो और उसके बाद फिर सी के साथ इसका डॉट गुणन कर दो। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं, आप डायरेक्ट सीधा इसका वैल्यू निकालना चाहते हैं तो इसको देखो, इसको आप चाहो तो मतलब vector A cross vector B लिखो डॉट वेक्टर सी, या फिर आप इसको ऐसे त्रिगुणन में लिख सकते हो, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पर आ, मैंने आपको बताया था कि अगर आप इसका डायरेक्ट वैल्यू ऐसे निकालना चाहते हो तो यहाँ पर इस आई यानी कि जो वेक्टर ए है इसमें जो इसका वैल्यू दिया गया है यहाँ पर, जैसे कि इसका जो आई कैप है इसका जो गुणांक है कितना है, तीन है, तीन लिख दो। उसके बाद इसका गुणांक कितना है, माइनस टू है, ठीक, चिन्ह सुधा लेना है। और उसके बाद इसका गुणांक कितना है, एक है। और उसके बाद इस, इसी तरीके से हमें वेक्टर बी देखना है, ठीक। वेक्टर बी में क्या है, दो है और ये कितना है, तीन है और उसके बाद के नहीं है तो के को के को आप जीरो मान सकते हो, के का गुणांक, ठीक। और उसके बाद इसी तरीके से वेक्टर सी बराबर इसका गुणांक कितना है, एक है और इसका गुणांक एक है, इसका भी गुणांक कितना है, एक है, ठीक। बस अब हमें इसको सॉल्व कर लेना है, बस आंसर आ जाएगा। तो हमें सॉल्व कैसे करना है, आ, वही जैसे आप यहाँ पर इसके पहले करते थे ना, जैसे vector A cross vector B निकालते थे तो वहाँ पर आई यहाँ मतलब ऊपर क्या होता था, वहाँ पर आई कैप जे कैप और के कैप होता था, ठीक। उसके स्थान पे यहाँ पर हमारा ये वैल्यू दिया है, ठीक। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें तीन लिखना है, ठीक। ऊपर वाला जो लिखा है सबसे पहले इसको लिखना है, उसके बाद हमें इस वाले को भूल जाना है, इस वाले को भूल जाना है, ठीक। मतलब इसको भूल जाना है, इसको भूल जाना है, तो बचेगा क्या फिर, ये दोनों बचेंगे, ठीक, ये दोनों बचेंगे। अब हमें इसको तिर्यक गुणा करना है, तिर्यक गुणा करेंगे और तिर्यक गुणा करने के बाद पहले इसको इससे गुणा करेंगे, उसके बाद माइनस लगा देंगे, ठीक। उसके बाद सब में यही करना है, ठीक। उसके बाद इसको इससे गुणा करेंगे, फिर जो आएगा उसको यहाँ पर लिख देंगे, तो एक गुणे जीरो करेंगे जीरो हो जाएगा, ठीक। उसके बाद फिर माइनस लगाना है, ठीक, सब में यही करना, माइनस लगाना है। और यहाँ पर कितना लिखा है माइनस, फिर उसके बाद यहाँ पर जो लिखा हो उसको यहाँ पर लिखना है, ठीक। तो यहाँ पर कितना लिखा माइनस टू, तो माइनस ये पहले से होता है, माइनस ये भी है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा दो, ठीक। उसके बाद अब देखो ये वाला भूल जाना हमें, ऊपर वाला भूल जाना पूरा, तो यहाँ पर सिर्फ ये वाला बचेगा, मतलब ये दोनों बचेंगे और इधर ये दोनों बचेंगे। अब इनको भी हमें तिर्यक गुणा करना है, तो इसको इससे गुणा करेंगे तो दो एक नाम दो हो जाएगा, माइनस इसको इससे गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर प्लस में यहाँ पर जो है उसको लिख लो यहाँ पर, ठीक। उसके बाद ब्रैकेट बनाकर अब हमें इसको भूल जाना है, इसको भूल जाना है, बचेगा क्या, ये दोनों बचेंगे। अब इसको तिर्यक गुणा गुणा करना है, ठीक। तो दो का नाम दो माइनस इसको इससे गुणा करेंगे तो तीन का नाम तीन हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको इससे गुणा करेंगे तो तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, और इसके बाद इसको इससे गुणा करेंगे तो दूना चार हो जाएगा, और उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो में से तीन घटाएंगे तो माइनस का चिन्ह देखो बड़ा है ना, तो ती, दो में से तीन घटाएंगे तो एक बचेगा, लेकिन किसमें आएगा, माइनस का आएगा, ठीक, तो माइनस का एक हो जाएगा। तो ये नौ चार कितना होगा, तेरह, तेरह में से घटाएंगे तो कितना बचेगा यहाँ पर, बारह बचेगा, ठीक। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर तीन है और यहाँ पर भी लिखा है वेक्टर ए बराबर इतना है, वेक्टर बी बराबर इतना है, वेक्टर सी बराबर इतना है। तो हमें यहाँ पर A vector A cross vector B और डॉट में वेक्टर सी, इसका वैल्यू हमें मतलब निकालना है, ठीक। तो इसको भी हम लोग सिंपल से कैसे लिख सकते हैं, तो यानी vector A cross vector B और डॉट में यहाँ पर क्या है, वेक्टर सी है, ठीक। तो इसको भी हम लोग यहाँ पर इसको अदिश त्रि, त्रिस, अदिश त्रिगुणन के रूप में लिख सकते हैं, यानी वेक्टर ए और वेक्टर बी वेक्टर सी ऐसे लिख देंगे। और इसका जो वैल्यू होता है वो कैसे निकाला जाता है, यहाँ पर वेक्टर ए कितना है, इसका गुणांक कितना है यहाँ पर आई का, तो यहाँ पर एक है, यहाँ पर भी एक है, यहाँ पर माइनस एक है, ठीक, हो जाएगा एक एक माइनस एक, ठीक। उसके बाद वेक्टर बी में देखेंगे तो कितना है, दो है, उसके बाद एक है, फिर दो है, ठीक, एक है दो है। और इसका गुणांक देखें तो यहाँ पर तीन है और यहाँ पर एक है, यहाँ पर तीन है, ठीक, तो एक तीन एक, ठीक, आ, ये हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सबसे पहले हम लोग एक लिखेंगे और उसके बाद ब्रैकेट लगाएंगे। अब इसको हम लोग पूरा भूल जाएंगे, इसको पूरा भूल जाएंगे, तो ये दोनों बचेंगे, तिरिया गुणा कर दो, तीन एक नाम तीन और माइनस इसको इसके गुणा करेंगे तो दो एक नाम दो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस लगाकर इसको लिखेंगे आ, बीच वाला, ठीक। तो बीच वाला आ, जब लिखेंगे तो वहाँ पर उसके आगे माइनस लगा लेना, ठीक। तो यहाँ पर क्या है, आ, ये हो जाएगा और ये पूरा खत्म हो जाएगा, तो ये बचेगा ये बचेगा, तिरिया गुणा करेंगे तीन दूना छः हो जाएगा, माइनस इसमें इसमें गुणा करेंगे तीन दूना छः हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा आ, वैसे प्लस का एक होता है लेकिन ये देखो माइनस में लिखा है ना, तो माइनस का एक हो जाएगा, ठीक। उसके बाद इसको तिरिया इसको काट देंगे, इसको काट देंगे, तो यहाँ पर ये दोनों बचेंगे, ठीक। तो इसको तिर्यक गुणा करेंगे तो जाएगा दो माइनस इसको इससे गुणा करेंगे तीन हो जाएगा, ठीक।
अब हम लोग तीन में से दो घटाएंगे तो एक बचेगा, उसके बाद छः में से छः घटाएंगे जीरो हो जाएगा, मतलब जीरो हो जाएगा, और उसके बाद इसको इससे घटाएंगे तो कितना माइनस में आएगा, माइनस माइनस ये हो जाएगा कितना, प्लस हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर एक हो जाएगा, तो अब यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये एक एक जोड़कर यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो I hope आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर चार है और यहाँ पर वेक्टर ए बराबर ये, वेक्टर बी बराबर और वेक्टर सी बराबर, ठीक। तो हमें यहाँ पर इसको इसका मान ज्ञात करना है, ठीक। तो देखो इसको अगर हम लोग यहाँ पर इसको अगर हम लोग यहाँ पर स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट के रूप में यहाँ पर लिखेंगे तो देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो देखो इसको हम लोग लिख सकते हैं vector A vector B vector C, ठीक। और इसका वैल्यू आप समझ रहे हो कैसे निकाला जाता है, ठीक। तो देखो यहाँ पर वेक्टर ए, इसका आई के गुणांक कितना है यहाँ पर दो है, उसके बाद इसमें कितना है एक है, इसका गुणांक कितना है तीन है, ठीक। उसके बाद अब यहाँ पर क्या है, माइनस एक है, यहाँ पर दो है, फिर उसके बाद एक है, ठीक। उसके बाद यहाँ पर तीन एक दो, तो तीन एक दो, ठीक। और सिंपल सा इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो दूना चार हो जाएगा, माइनस एक का नाम एक हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस लगाकर एक लिखेंगे, ठीक। उसके बाद इसको भूल जाएंगे, इसको भूल जाएंगे, इसमें तिरिया गुणा करेंगे तो दो माइनस दो का नाम दो और माइनस तीन का नाम तीन हो जाएगा, ठीक। उसके बाद तीन लिख देंगे प्लस का, उसके बाद इसको भूल जाएंगे, इसको भूल जाएंगे, तिरिया गुणा करेंगे तो माइनस एक का नाम एक माइनस तीन दूना छः हो जाएगा, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, तीन में से चार में से एक घटाएंगे तो ये हो जाएगा तीन, तो ये हो जाएगा हमारा तीन और उसके बाद माइनस का एक है और इसमें से इसको जोड़ेंगे तो पाँच हो जाएगा और ये हो जाएगा प्लस का तीन, इसमें इसको करेंगे तो छः एक सात हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा तीन दूना छः हो जाएगा और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस पाँच का नाम पाँच हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस सात कितना हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा, ठीक। तो छः पाँच ग्यारह हो जाएगा, माइनस इक्कीस हो जाएगा तो माइनस का दस हो जाएगा। यही हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर पाँच है, हमें इसका वैल्यू निकालना है, ठीक। और वेक्टर ए बी सी का वैल्यू यहाँ पर दिया गया है, ठीक। तो सिंपल सा अगर हम लोग इसको अदिश त्रिगुण अदिश त्रिगुणन के रूप में यहाँ पर लिखेंगे तो यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा, तो देखो मैंने आपको बताया था, तो यहाँ पर इसको आप लिख सकते हो ए बी सी लिखा है, ठीक। तो यहाँ पर ये सी और ए और बी लिखा है, तो इसको हम लिखेंगे वेक्टर सी और मतलब इसी तरीके से इसको लिख देंगे, ठीक, जिस तरीके से लिखा हुआ है। तो इसका वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वेक्टर सी। तो वेक्टर सी में इसका गुणांक कितना है, एक है, और इसका गुणांक माइनस दो है और ये है माइनस सात, ठीक।
और उसके बाद यहाँ पर वेक्टर ए, वेक्टर ए का जो गुणांक है आई के गुणांक इस वेक्टर ए में तो कितना है पाँच है और इसका गुणांक कितना है माइनस का चार है और इसका गुणांक कितना है एक है। और यहाँ पर वेक्टर बी का देखेंगे तो कितना है माइनस का चार है और उसके बाद ये तीन है माइनस का दो है, ठीक। तो ये हो जाएगा। अब हम लोग इसको यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर लिखना है सबसे पहले एक ब्रैकेट लगाना है, फिर इसको तिरिया गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस चार दूना आठ हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस लगाएंगे, इसको तिरिया गुणा करेंगे ये हो जाएगा, फिर उसके बाद माइनस लिखेंगे, लेकिन ये देखो ये खुद माइनस में है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस में, ठीक। तो ये हो जाएगा टू। उसके बाद इसको हम लोग भूल जाएंगे, इसको भूल जाएंगे, तिरिया किसमें गुणा करेंगे तो माइनस का दस हो जाएगा, इसको इसमें गुणा करेंगे तो माइनस का माइनस सूत्र से होता है, ये भी देखो माइनस में है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस का चार हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस का सात हो जाएगा और इसके बाद इसको, इसको भूल जाएंगे, इसको तिरिया गुणा करेंगे तो पाँच तेईस कितना हो जाएगा पंद्रह माइनस इसको इसको गुणा करेंगे तो चार चौक कितना हो जाएगा सोलह, ये हो जाएगा। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखो आठ में से तीन घटाएंगे पाँच बचेगा और यहाँ पर हम लोग दस में से चार घटा लेंगे तो कितना बचेगा माइनस का छः बचेगा और यहाँ पर इसमें से इसको घटाएंगे तो माइनस का एक बचेगा, ठीक। इसमें गुणा कर देंगे तो माइनस माइनस प्लस सात का नाम सात हो जाएगा। तो देखो ये हो जाएगा हमारा सात पाँच कितना हो जाता है बारह और बारह माइनस बारह हो जाएगा, ठीक, क्योंकि देखो माइनस में है ये, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा जीरो, ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो यहाँ पर ये हमारा सवाल नंबर छः है और यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर आपका लिखा है vector A vector B vector C का मान ज्ञात करना है, ठीक, मतलब इसका मान ज्ञात करना है। वेक्टर ए बराबर इतना दिया है, वेक्टर बी बराबर और ये वेक्टर सी बराबर दिया गया, ठीक। तो हम लोग यहाँ पर लिखे, यहाँ पर इसका मान निकालेंगे vector A vector B vector C, ठीक। तो इस त्रिगुणन का मान निकालने के लिए तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा वेक्टर ए, तो वेक्टर ए का इसका गुणांक कितना है दो है और इसका गुणांक कितना है माइनस का तीन है इसका, और इसके बाद यहाँ पर मतलब के नहीं है तो जीरो लिख देंगे सिंपल सा। और इसके बाद यहाँ पर कितना है बी में देखेंगे तो यहाँ पर एक है, एक है, माइनस का एक है, ठीक। और उसके बाद इसका यहाँ पर गुणांक कितना है तीन है, इसका गुणांक कितना है यहाँ पर माइनस का एक है, यहाँ पर देखो जे नहीं है तो जे को हम जीरो लिख देंगे, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दो और उसके बाद इसको भूल जाएंगे, फिर इसको भूल जाएंगे, तिरिया गुणा करेंगे तो माइनस एक हो जाएगा और उसके बाद इसको इसमें गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस लिखेंगे, देखो माइनस लिखेंगे लेकिन माइनस में ये पहले से है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक। और ये हो जाएगा तीन और फिर इसको इससे गुणा करेंगे तो माइनस के एक आ जाएगा, इसको इससे गुणा करेंगे देखो माइनस में होता है, इसको इससे गुणा करेंगे देखो माइनस में हो जाएगा तो माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस तीन का नम तीन हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर जीरो लिखा है तो पूरा जीरो ही हो जाएगा, ठीक। तो इसको इससे गुणा करेंगे तो जीरो माइनस तीन, तो इसको जीरो से पूरे में गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा, कुल मिलाकर उसका काम खत्म। और उसके बाद इसमें इसको गुणा करेंगे तो माइनस दो का नम दो, और तीन में से एक घटाएंगे कितना बचेगा दो बचेगा, तो दो में इसमें गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा तीन दूना छः हो जाएगा, ठीक। उसके बाद जीरो हो जाएगा। और अब हम लोग छः में से दो घटाएंगे तो चार बचेगा, ठीक। तो यही हमारा आंसर जाएगा। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर सात है। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जब आपको निकालना है समांतर षटफलक का आयतन, तो इसका मतलब मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर पहले सवाल समझ लेते हैं। देखो सवाल लिखा है उस समांतर षटफलक का आयतन ज्ञात कीजिए जिसके संगामी कोर यहाँ पर कोर सदिश यहाँ पर दिए गए हैं, ये और ये और ये दिया गया है, ठीक। तो इसको हम लोग चलो देखें, मान लेते हैं माना, और इसको इस कोर को हम लोग पहले को मान लेते हैं वेक्टर ए है, इसको वेक्टर ए के बराबर मान लेते हैं, और उसके बाद इसको वेक्टर बी के बराबर मान लेंगे, इसको वेक्टर सी के बराबर, ठीक। हो जाएगा I cap minus three J cap, उसके बाद प्लस का फोर के कैप हो जाएगा, ठीक। उसके बाद वेक्टर सी के बराबर कितना हो जाएगा, टू आई कैप माइनस में पाँच जे कैप और प्लस का थ्री के कैप हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर देखो मैंने आपको बताया था कि अगर आ, किसी षटफलक के आ, किसी समांतर जो षटफलक है उसके अगर कोर दिए गए हों और उसके बाद अगर आप उसका अदिश त्रिगुणन निकालते हैं तो वहाँ पर अगर आप उसका अदिश त्रिगुणन निकालते हैं तो क्या होता है, वो उसका समांतर षटफलक का आयतन होता है, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग इसका षटफलक का आयतन हमें निकालना है, मतलब कि हमें क्या करना है, हमें इसका अदिश त्रिगुणन निकालना है, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा vector A vector B vector C, और इसका जो वैल्यू आएगा वही हमारा क्या होगा, इस समांतर षटफलक का आयतन होगा, ठीक। जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही समझा दिया था, ठीक। तो ये हो जाएगा कैसे, तो ये हो जाएगा यहाँ पर इसका गुणांक कितना है, एक है, इसका गुणांक कितना है, माइनस का एक है, इसका गुणांक कितना है, एक है, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर बी में देखेंगे तो इसका गुणांक कितना है, एक है, और इसका गुणांक कितना है, माइनस का तीन है, इसका गुणांक कितना है, चार है। यहाँ पर देखेंगे इसका गुणांक दो है, इसका गुणांक माइनस का पाँच है, इसका गुणांक तीन है, ठीक। तो ये हो जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर एक हो जाएगा ये, उसके बाद इसको तिरिया गुणा करेंगे तो माइनस तीन त्रिक का नौ, उसके बाद इसको इसमें गुणा करेंगे तो माइनस का बीस हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस, यहाँ पर ये माइनस फिर से है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक। और उसके बाद इसको इससे गुणा करेंगे तो तीन हो जाएगा, उसके बाद माइनस, इसको इससे गुणा करेंगे तो माइनस चार दूना आठ हो जाएगा, उसके बाद प्लस में यहाँ पर कितना है, एक है, और उसके बाद अब यहाँ पर इसको इससे गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा कितना हो जाएगा, माइनस का एक हो जाएगा, और उसके बाद यहाँ पर कितना हो जाएगा, और माइनस का पाँच हो जाएगा, उसके बाद इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक। और ये हो जाएगा प्लस का छः हो जाएगा, ठीक। ये हो गया। अब यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, और यहाँ पर देखो ये माइनस माइनस प्लस होगा, यहाँ पर ये देखो माइनस पाँच चौक बीस होगा, लेकिन ये माइनस में है और यहाँ माइनस पहले से होता है तो माइनस माइनस ये तो प्लस हो जाएगा, ठीक। बीस में से हम लोग नौ घटाएंगे कितना बचेगा, ये हो जाए मतलब ग्यारह बचेगा। और उसके बाद आठ मतलब तीन में से आठ घटाएंगे तो माइनस का कितना बचेगा, माइनस का पाँच बचेगा। उसके बाद माइनस का पाँच और यहाँ पर कितना है प्लस का छः, ठीक। तो माइनस का पाँच प्लस का छः यानी छः में से पाँच घटाएंगे तो एक ही बचेगा, ठीक। बारह में यहाँ पर देखो ग्यारह है, ग्यारह में एक जोड़ देंगे बारह हो जाएगा, बारह में से पाँच घटाएंगे घटा लेंगे कितना बचेगा, बारह में से पाँच घटाएंगे तो सात बचेगा, ठीक। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। तो ये, ये जो हो जाएगा मतलब कि यही हमारा है आ, इस समांतर षटफलक का आयतन, ठीक। तो यहाँ पर लिख सकते हो कि अतः समांतर षटफलक षटफलक का आयतन का आयतन कितना है, ये है सात सात घन इकाई, ठीक। तो I hope आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो यहाँ पर सवाल नंबर आठ है और सवाल नंबर आठ में दो सवाल दिए गए हैं, ठीक। सवाल नंबर आठ में मतलब ए नंबर और बी ऐसे करके दिया गया है, ठीक। तो और यहाँ पर हमें क्या सिद्ध मतलब क्या सिद्ध करना है, यहाँ पर हमें सिद्ध करना है एक समतली है, ठीक। मतलब ये जो सदिश दिए गए हैं vector A vector B vector C, ये एक समतली है, मतलब एक ही समतल में है, ये चीज़ हमें सिद्ध करना है, ठीक। तो अब इस चीज़ को हम कैसे सिद्ध करेंगे, मैंने आपको पहले ही बताया था, अगर आपको ऐसे सिद्ध करना हो तो यहाँ पर इनका जो अदिश त्रिगुणन होगा है हो, होगा, अगर वो जीरो के बराबर आ जाए vector A vector B vector C, इसका वैल्यू अगर जीरो के बराबर आ जाएगा तो ये मतलब कि एक समतली है, एक ही समतल में है, और अगर जीरो के बराबर नहीं आएगा तो मतलब ये एक समतल में नहीं है, ठीक, असमतली होंगे। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं इनको सॉल्व करके, मतलब इसका वैल्यू निकालते हैं। अगर ये जीरो के बराबर मिल गया तब तो फिर बोल देंगे कि हाँ ये एक समतल, एक ही समतल में मतलब एक समतली है, ठीक। तो वरना फिर आ, मतलब अगर एक ही समतल में होंगे तो सिद्ध हो जाएगा, ठीक। तो हो जाएगा दो, हाँ यहाँ पर इसका गुणांक कितना है, दो है, यहाँ पर माइनस एक है, यहाँ पर एक है, ठीक। ये हो जाएगा माइनस का एक, ये हो जाएगा एक, और ये कितना है, एक है, दो है और माइनस तीन है, तो एक है और दो है, माइनस का तीन है, ठीक। उसके बाद ये कितना हो जाएगा, तीन चार पाँच, ठीक। तो तीन हो जाएगा और माइनस का चार हो जाएगा, ये पाँच जाएगा, ठीक। इसको सॉल्व करेंगे हो जाएगा दो, और इसको तिरिया गुणा करेंगे तो पाँच दूना दस हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चार तीन कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस, और ये देखो माइनस में है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ये एक हो जाएगा, इसको इससे गुणा करेंगे तो पाँच का नाम पाँच जाएगा माइनस, इसको इससे गुणा करेंगे तो तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, लेकिन किसमें, माइनस में, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में एक हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद इसको इससे गुणा करेंगे तो माइनस का चार हो जाएगा, फिर इसको इससे गुणा करेंगे तो माइनस का छः हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा आ, मतलब दस में से बारह घटाएंगे तो कितना बचेगा, माइनस का दो बचेगा, माइनस का दो बचेगा और इसमें गुणा करेंगे तो माइनस का चार हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद नौ पाँच चौदह हो जाएगा, चौदह का नाम चौदह हो जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर माइनस छः चार दस हो जाएगा, ठीक। ये हो जाएगा माइनस का छः चार दस का नाम दस हो जाएगा, ठीक। उसके बाद देखो आ, ये भी माइनस में, ये भी माइनस में, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, लेकिन चिन्ह माइनस का ही रहेगा। तो दस चार कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। और ये देखो चौदह प्लस में है तो चौदह हो जाएगा माइनस, ये दोनों जोड़ेंगे मतलब माइनस का चौदह हो जाएगा, और चौदह में से चौदह घटाएंगे कितना बचेगा, जीरो बचेगा, ठीक। तो चौदह में से चार आप घटा दिया मतलब चौदह, तो जीरो बचा। अतः हम बोल सकते हैं, अतः, ठीक, अतः जो यहाँ पर दिए गए या फिर आप बोल सकते हो सदिश वेक्टर ए वेक्टर बी, ये क्या है, एक समतलीय है, ठीक। तो यहाँ पर बोल सकते हो कि दिए हुए दिए हुए सदिश वेक्टर ए वेक्टर बी तथा वेक्टर सी एक समतलीय है, ठीक। तो एक समतलीय है, ठीक। तो इसी का मतलब हमें सिद्ध करना था, आई होप आप समझ गए होंगे। और तो ये हमारा सिद्ध हो गया। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये सवाल नंबर आठ का मतलब बी नंबर सवाल है। तो यहाँ पर लिखा है सिद्ध कीजिए कि इसमें भी हमें समतली सिद्ध करना है, ठीक। तो एक समतली बोले समतली बोले वही चीज़ है, ठीक। तो ये है और एक ये है एक ये, ठीक। तो हम लोग इसको वेक्टर ए बी और सी के बराबर मान लेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा टू आई कैप प्लस में थ्री जे कैप और प्लस में फोर के कैप हो जाएगा। उसके बाद इसको वेक्टर बी बराबर मान लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा कितना, आई कैप हो जाएगा माइनस का थ्री जे कैप हो जाएगा प्लस का फाइव के कैप हो जाएगा। और वेक्टर सी बराबर इसको मान लेंगे तो हो जाएगा माइनस का नौ आई कैप हो जाएगा और उसके बाद प्लस का छः के कैप हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या होगा, हम लोग यहाँ पर इसका त्रिक गुणा निकालेंगे, अदिश त्रिगुणन मतलब स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट निकालेंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ये आ, मतलब ये अगर जीरो आ गया तो समझ लो है समतली, नहीं तो नहीं है, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा दो और तीन हो जाएगा चार हो जाएगा, ठीक, तीन चार और ये एक माइनस तीन पाँच, तो एक माइनस तीन और ये है पाँच, और यहाँ पर कितना है माइनस का नौ है, और उसके बाद यहाँ पर जे नहीं है तो जे को जीरो लिख देंगे, बाकी के कितना है छः, ठीक। तो ये हो जाएगा और ये हो जाएगा दो, और इसको इसमें गुणा करेंगे तो माइनस का छत्तीस अठारह हो जाएगा, माइनस इसमें गुणा करेंगे जीरो हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस लगाएंगे तीन लिखेंगे और इसको इससे गुणा करेंगे तो छः का नाम छः माइनस, इसको इससे गुणा करेंगे तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, देखो माइनस में ना ये नौ पचे पैंतालीस हो जाएगा, और उसके बाद में यहाँ पर हो जाएगा प्लस में, ये हो जाएगा हमारा चार और उसके बाद इसको इससे गुणा करेंगे जीरो, उसके बाद माइनस लगाएंगे, इसको इससे गुणा करेंगे तो नौ त्रिक कितना हो जाएगा सत्ताईस, तो ये हो जाएगा माइनस अठारह दून कितना हो जाएगा छत्तीस और उसे उसके बाद हो जाएगा इसमें जोड़ेंगे छः तो हो जाएगा इक्यावन, इक्यावन और गुणे हम लोग तीन करेंगे तो तीन इकन्नम तीन, तीन पचे पंद्रह, ठीक, तीन इकन्नम तीन, तीन पचे पंद्रह मतलब हो जाएगा एक सौ तिरपन। और उसके बाद यहाँ पर कितना हो जाएगा, इसको इसमें गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस को जाएगा सात चौक कितना हो जाएगा अट्ठाईस, दो बचेगा, चार दून आठ दो दस हो जाएगा, ठीक। तो अब यहाँ पर इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, वो यहाँ पर हो जाएगा आ, मतलब कि आ, ये हो जाएगा आठ तीन, आ, ये हो जाएगा छः तीन नौ हो जाएगा और उसके बाद पंद्रह तीन अठारह, लेकिन ये आ, फिर जीरो भी कहाँ आएगा, तो ये हो गया कहीं मिस्टेक, ठीक। तो अच्छा ये यहाँ पर जो जे है ये जे कैप था, ठीक, मतलब नौ जे कैप था, तो इसको जे कैप बना दो, तो इसको फिर मतलब इसमें आई कैप नहीं है तो इसको जीरो बना दो और ये इसको नौ बना दो, ठीक, ये माइनस का नौ है। तो अब ऐसा करते हैं इसको काट देते हैं, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, अब इसको यहाँ से आ, मतलब सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दो और इसको इससे गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस छत्तीस अठारह हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस और यहाँ पर कितना इसको गुणा करेंगे नौ पच्चीस पैंतालीस होगा और ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस पैंतालीस हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस तीन हो जाएगा, फिर इसको इससे गुणा करेंगे तो हो जाएगा छः माइनस इसको इससे गुणा करेंगे जीरो हो जाएगा और इसके बाद यहाँ पर प्लस का और ये हो जाएगा हमारा चार और इसमें तिरिया गुणा करेंगे तो नौ माइनस नौ का नौ नौ, उसके बाद माइनस इसमें इसको गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ठीक। तो ये हमारा कितना हो जाएगा, पैंतालीस में से हम लोग अट्ठारह घटाएंगे तो पैंतालीस में से अट्ठारह घटाएंगे तो ये हो जाएगा सात और यहाँ पर चार तीन में से एक घटाएंगे दो बचेगा, ठीक। तो यानी कुल मिलाकर ये हो जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस दून कितना हो जाएगा चौवन हो जाएगा, ठीक। उसके बाद ये हो जाएगा माइनस छत्तीस अट्ठारह हो जाएगा और उसके बाद ये हो जाएगा माइनस का नौ चौक छत्तीस हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा क्या छत्तीस और अट्ठारह, तो आठ छः चौदह चार हासिल एक और ये हो जाएगा तीन एक चार, चार एक पाँच, ठीक, हो जाएगा चौवन। तो यानी इनको इनको जोड़ेंगे कितना हो जाएगा चौवन, तो क्योंकि माइनस माइनस क्या हो जाता है प्लस हो जाता है और लेकिन यहाँ पर माइनस का ही चिन्ह रहेगा, तो चौवन में से चौवन घटाएंगे जीरो हो जाएगा, ठीक। मतलब कि यहाँ पर क्या आ गया, यहाँ पर जो हम लोग स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट जो निकाला ये कितना आ गया जीरो आ गया, ठीक। तो इसका मतलब अतः हम बोल सकते हैं अतः दिए गए दिए गए ये जो सदिश हैं, दिए गए सदिश समतलीय हैं, ठीक, समतलीय हैं, ठीक, या एक समतलीय है, ठीक। तो I hope आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं।
तो देखो यहाँ पर सवाल नंबर नौ लिखा है, यक्स का मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए सदिश यहाँ पर तीन सदिश दिए गए हैं, ठीक, एक समतली है। तो एक समतली की कंडीशन समझ रहे हो ना, देखो ये ए है, ये बी है, ये सी है, मतलब नहीं है तो मान लो, तो यहाँ पर क्या है लिख लो माना, और इसको ए बराबर मान लो तो वेक्टर ए बराबर मान लेंगे टू आई कैप माइनस में जे कैप प्लस में के कैप हो जाएगा। तो वेक्टर बी बराबर मान लेंगे तो जाएगा आई कैप प्लस में टू जे कैप और ये हो जाएगा माइनस में थ्री के कैप, ठीक। उसके बाद वेक्टर सी बराबर हो जाएगा हमारा थ्री आई कैप माइनस में यक्स जे कैप हो जाएगा प्लस में फाइव के कैप हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर एक समतली की कंडीशन समझ रहे हो कि एक समतली का कंडीशन क्या होता है, तो ये होता है हमारा यदि ये एक समतली है तो ये होता है हमारा वेक्टर बी वेक्टर सी और बराबर जीरो होता है, ठीक। तो यही कंडीशन होता है ना एक समतली होने का। तो अब ये क्या हो जाएगा, हम लोग इसका वैल्यू निकालेंगे तो इसके स्थान पर क्या हो जाएगा, इसके स्थान पर हो जाएगा हमारा टू हो जाएगा, उसके बाद एक एक, ठीक, माइनस का एक एक है, और ये हो जाएगा एक दो माइनस का तीन है, और उसके बाद यहाँ पर कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा, और यहाँ पर यक्स हो जाएगा, और यहाँ पर हो जाएगा पाँच, ठीक, और बराबर हम लोग जीरो लिख देंगे, ठीक। देखो इसके स्थान पर हमने क्या लिखा है, ये लिखा है और बाकी बराबर जीरो होता है, यही तो कंडीशन होता है हमारा समतली होने का। यहाँ पर लिख भी सकते हो यदि समतली है तो, ठीक, समतली है तो ये इतने बराबर इतना हो जाएगा, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा दो और तिरिया गुणा करेंगे तो पाँच दूना दस हो जाएगा माइनस, इसमें गुणा करेंगे तो माइनस माइनस प्लस तीन एक नम तीन एक्स हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस लिखेंगे, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और यहाँ पर एक हो जाएगा, इसको इसमें गुणा करेंगे तो पाँच का नाम पाँच, उसके बाद माइनस लगाएंगे, इसको इसमें गुणा करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तीन त्रिक का कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस का एक हो जाएगा, इसको इससे गुणा करेंगे तो हो जाएगा यक्स का नाम यक्स माइनस, इसको इसमें गुणा करेंगे तो तीन दूना छः हो जाएगा और उसके बाद पूरा बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसमें इसको गुणा करेंगे तो बीस हो जाएगा और इसमें गुणा करेंगे तो प्लस का तीन दूना छः एक्स हो जाएगा, ठीक। उसके बाद इसमें कितना है नौ पाँच चौदह हो जाएगा और चौदह चौदह एक नम चौदह हो जाएगा, ठीक। उसके बाद ये हो जाएगा हमारा प्लस का यक्स माइनस छः बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक। एक यक्स ये है, छः ये है तो छः एक सात यक्स हो जाएगा और उसके बाद इसमें से आ, मतलब छः घटाएंगे तो चौबीस में से जब छः घटाएंगे तो कितना बचेगा, अट्ठारह बचेगा ना। तो ये हो जाएगा हमारा प्लस का अट्ठारह हो जाएगा बराबर का जीरो हो जाएगा। मतलब ये देखो इसमें जोड़ देंगे बीस और चौदह, ये चौंतीस हो जाएगा। चौंतीस में से हम लोग छः घटाएंगे तो ये अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक। अट्ठाईस, अट्ठाईस को उधर भेजेंगे तो प्लस में इधर आ जाएगा माइनस में, तो ये हो जाएगा हमारा सात एक्स बराबर माइनस का अट्ठाईस, ठीक। अब ये देखो सात गुणा में इधर आ जाएगा भाग में, क्योंकि हमें यक्स का वैल्यू निकालना ना, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा माइनस का अट्ठाईस बटा सात हो जाएगा, ठीक। ये हमारा आंसर हो जाएगा। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं।
तो सवाल नंबर दस हमारा यहाँ पर लिखा है यक्स का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए, ये भी सवाल सेम ही है, ठीक। तो इसमें भी हमें वही चीज़ करना है। तो यहाँ पर वेक्टर ए बराबर इसको हम लोग मान लेंगे, आ, माना वेक्टर ए बराबर आ, ये हो जाएगा हमारा टू आई कैप हो जाएगा, माइनस का जे कैप हो जाएगा, प्लस का के कैप हो जाएगा। वेक्टर बी बराबर यहाँ पर हो जाएगा हमारा आई कैप प्लस में टू जे कैप हो जाएगा, माइनस का के कैप हो जाएगा, और उसके बाद वेक्टर सी, वेक्टर सी बराबर ये हो जाएगा हमारा थ्री आई कैप हो जाएगा, प्लस का यक्स जे कैप हो जाएगा और प्लस का फाइव के कैप हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हम लोग यहाँ पर देखेंगे, देखो यदि यहाँ पर ये जो सदिश हैं ये एक समतली है, एक समतली है तो एक समतली है तो क्या हो जाएगा, vector A vector B vector C बराबर जीरो हो जाता है, ठीक। तो यहाँ पर इसका हम लोग यहाँ पर निकालेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, माइनस का वन हो जाएगा, वन हो जाएगा, इसमें हो जाएगा वन टू और उसके बाद माइनस का वन, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर थ्री है, यक्स है और यहाँ पर फाइव है, ठीक, बराबर में जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो जाएगा दो और इसके बाद इसमें गुणा करेंगे दस हो जाएगा, इसमें इसको गुणा करेंगे तो माइनस, देखो माइनस में ना, तो ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस में यक्स, ठीक। उसके बाद माइनस और ये देखो माइनस में है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और इसको इससे गुणा करेंगे तो पाँच का नाम पाँच माइनस इसमें गुणा करेंगे तो माइनस माइनस तीन का नाम तीन और प्लस में एक हो जाएगा, इसको इसमें गुणा करेंगे तो जाएगा यक्स और इसमें गुणा करेंगे तो माइनस का छः हो जाएगा, ठीक, बराबर का जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर गुणा करेंगे तो बीस हो जाएगा, प्लस में टू यक्स हो जाएगा, प्लस में पाँच तीन आठ हो जाएगा, आठ का नाम आठ और प्लस में यक्स माइनस छः बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, बीस आठ अट्ठाईस और अट्ठाईस में से हम लोग छः घटा देंगे तो कितना बचेगा, बाईस बचेगा, ठीक। उसके बाद प्लस में दो दो एक तीन हो जाएगा, तीन एक्स हो जाएगा बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक। तो थ्री एक्स हो जाएगा, इसको इधर भेजेंगे तो माइनस का बाईस हो जाएगा, ठीक। और ये देखो गुणा में है, इधर आ जाएगा भाग में, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, माइनस बाईस बटा तीन हो जाएगा, ठीक। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर ग्यारह है। सवाल नंबर ग्यारह में तीन सवाल हैं ए बी सी करके, ठीक। तो पहला सवाल है कि सिद्ध कीजिए कि ए बी सी तथा डी जिनके जो स्थिति सदिश हैं वो क्रमशः दिए गए हैं, मतलब ए का स्थिति सदिश ये है और इसका स्थिति सदिश ये है और इसका स्थिति सदिश ये है और इस डी का स्थिति सदिश ये है, ठीक। तो और कहते हैं कि जिनके स्थिति सदिश ये हैं वो जो ए बी सी है, ये जो बिंदु हैं, ये एक ही समतल में, ये चारों चारों एक ही समतल में है। इस चीज को आप सिद्ध करके दिखाओ, ठीक, मतलब सिद्ध करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग मान लेते हैं, माना मूल बिंदु ओ के सापेक्ष यहाँ पर जो ए का स्थिति सदिश हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, ओ ए हो जाएगा, ठीक। तो माना मूल बिंदु मूल बिंदु ओ के सापेक्ष, ओ के सापेक्ष ए बी सी तथा डी के स्थिति सदिश, ठीक। तो इनके स्थिति सदिश यहाँ पर कितना हो जाएगा, स्थिति सदिश, ठीक। तो यहाँ पर जाएगा सदिश ए बी सी के सदिश नहीं है यहाँ पर बिंदु, ठीक। तो बिंदु ए बी सी तथा डी के स्थिति सदिश यहाँ पर हो जाएगा ओ ए, तो ओ ए कितना हो जाएगा हमारा, ए का हो जाएगा ओ ए, हो जाएगा टू आई और प्लस में थ्री जे दिया हुआ है और माइनस में के, ठीक। इसी तरीके से ओ बी हो जाएगा, तो ये कितना है, आई कैप है, माइनस का टू जे कैप है, प्लस का थ्री के कैप है, और इसी तरीके से हो जाएगा हमारा ओ सी, तो ओ सी हमारा कितना है, तो ये तीसरा हमारा ओ सी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री और प्लस में फोर जे कैप हो जाएगा और माइनस का टू के कैप हो जाएगा। उसके बाद ओ डी, तो ओ डी कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा आई कैप हो जाएगा, माइनस का छः जे कैप हो जाएगा, प्लस का छः के कैप हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर ए बी निकाल लेना है, वेक्टर ए बी निकाल लेना है, और उसके बाद यहाँ पर वेक्टर ए सी निकाल लेना है और तथा वेक्टर ए डी निकाल लेना है, ठीक। तो यहाँ पर हमें इन तीनों को निकाल लेना है और इसके बाद इनका यहाँ पर त्रिगुणन निकाल लेना, ठीक। इस अदिश यानी कि इनका अदिश त्रिगुणन निकाल लेना, ठीक। और इसके बाद अगर वो उसका यानी अगर उसका वैल्यू अगर जीरो आ गया तो एक ही समतल में होंगे, तो यानी कि तो फिर मतलब जो ए बी सी तथा डी हैं, ये जो बिंदु हैं, ये फिर इसका मतलब एक ही समतल में है। और अगर जीरो के बराबर नहीं आया, मतलब इन तीनों का अगर अदिश त्रिगुणन अगर जीरो नहीं आया तो समझ लो मतलब कि ये एक ही समतल में नहीं है, अगर आ गया तो है, ठीक। तो चलो सबसे पहले हम लोग ए बी निकालते हैं, तो वेक्टर ए बी कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा ओ बी माइनस का ओ ए, ठीक। तो ओ बी हमारे पास कितना है, ये है आई और उसके बाद टू जे कैप है, प्लस का थ्री के कैप हो जाएगा, माइनस का, तो ओ ए हमारे पास है टू आई कैप है, माइनस का थ्री, देखो ये हमारा ओ ए है, अब इसमें सब में चिन्ह बदल जाएगा, क्यों बदल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर माइनस, ठीक, तो ये हो जाएगा, और उसके बाद यहाँ पर माइनस माइनस प्लस में के कैप हो जाएगा, ठीक है। देखो इसमें इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का आई कैप हो जाएगा, और उसके बाद ये तीन है, ये माइनस का ये, ठीक, माइनस माइनस पाँच जे कैप हो जाएगा, ठीक। उसके बाद तीन एक हो जाएगा, प्लस में फोर के कैप हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा ए बी यानी वेक्टर ए बी हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद इसी तरीके से हम लोग निकालेंगे ए सी, तो ए सी जब निकालेंगे तो यहाँ पर ए सी क्या हो जाएगा, तो ए सी हो जाएगा हमारा ओ सी माइनस ओ ए, ठीक। तो ओ सी हमारे पास कितना हो जाएगा, ओ सी हमारे पास है थ्री आई कैप प्लस में फोर जे कैप है, और उसके बाद माइनस का टू के कैप माइनस में ओ ए हमारे पास ये है, फिर चिन्ह बदल जाएगा, ठीक, क्योंकि माइनस यहाँ पर है, ठीक। तो जाएगा टू आई कैप माइनस का थ्री जे कैप हो जाएगा और प्लस का हो जाएगा के कैप हो जाएगा, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो तीन में से दो घटाएंगे तो यहाँ पर जाएगा हमारा आई कैप और चार, और चार में से तीन घटाएंगे तो हो जाएगा प्लस का जे कैप हो जाएगा। और उसके बाद इसमें इसको घटाएंगे तो यहाँ पर दो में से एक घटाएंगे तो माइनस का के कैप बचेगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा ए सी। और उसके बाद अब हमें यहाँ पर निकाल लेना है ए डी, तो ए डी हो जाएगा ओ डी माइनस ओ ए हो जाएगा, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा ओ डी, ओ डी हमारे पास ये है आ, मतलब कि आई कैप माइनस में छः जे कैप है और प्लस में छः के कैप माइनस में ओ ए हमारे पास ये है, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा टू आई कैप माइनस का थ्री जे कैप है और उसके बाद प्लस का के कैप है, ठीक। तो अब यहाँ पर इसमें इसको घटाएंगे तो कितना बचेगा, माइनस का आई कैप बचेगा और उसके बाद आ, ये हो जाएगा छः तीन नौ जे कैप हो जाएगा और उसके बाद छः में से छः एक सात हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा सात के कैप हो जाएगा, ठीक। अब हम लोग यहाँ पर आ, इन तीनों का अदिश त्रिगुणन निकालेंगे, ठीक। और अगर वो मतलब अगर आ गया जीरो, उसके बराबर अगर जीरो आ गया तो इसका मतलब फिर ये एक ही समतल में, ठीक। तो ये हमारा मतलब सिद्ध हो जाएगा, ठीक। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं अब। तो देखो यहाँ पर हम लोग जब इसका अदिश त्रिगुणन निकालेंगे तो यहाँ पर देखो इसका गुणांक कितना है, यहाँ पर माइनस का एक है, उसके बाद इसका गुणांक कितना है, माइनस का पाँच है, ठीक। उसके बाद इसका गुणांक कितना है यहाँ पर चार है और उसके बाद इसका गुणांक कितना है यहाँ पर एक है, एक है, माइनस का एक है। यहाँ पर हो जाएगा माइनस का एक हो जाएगा, माइनस का नौ हो जाएगा और प्लस का सात हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा इसका अदिश त्रिगुणन, ठीक। अब अगर ये अगर जीरो आ गया इसको सॉल्व करने पर तो अब तो ये एक, एक ही समतल में होंगे और हमारा सिद्ध हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर जाएगा माइनस का वन हो जाएगा और इसमें इसको गुणा करेंगे तो सात एक नाम सात, उसके बाद माइनस नौ एक नाम नौ हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर जाएगा माइनस और ये हो जाएगा माइनस का पाँच हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक। उसके बाद ये हो जाएगा इसको इसमें गुणा करेंगे तो सात एक नाम सात हो जाएगा, इसमें इसको गुणा करेंगे तो माइनस का एक हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस का चार और उसके बाद फिर आ, यहाँ पर हम लोग इसको इससे गुणा करेंगे तो माइनस का नौ हो जाएगा, इसको इससे गुणा करेंगे तो हो जाएगा माइनस माइनस प्लस का एक हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर इसमें इसको घटाएंगे तो माइनस का दो बचेगा, यहाँ पर गुणा करेंगे तो प्लस का दो हो जाएगा, ठीक। उसके बाद सात में से घटाएंगे कितना बचेगा, छः बचेगा और यहाँ पर पाँच तो छप्पन तीस हो जाएगा, ठीक। उसके बाद हो जाएगा यहाँ पर इसमें घटाएंगे तो कितना माइनस का आठ बचेगा और ये हो जाएगा आठ चौक बत्तीस, ठीक। और तीस में दो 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 जोड़ेंगे तो बत्तीस हो जाएगा, तो बत्तीस माइनस बत्तीस is equal to zero आ गया ना जीरो, इसका मतलब क्या है, एक ही समतल में, ठीक। तो अतः अतः सदिश Vector A B, vector A C तथा वेक्टर ए डी एक समतलीय हैं, एक समतलीय हैं और इसीलिए इसीलिए जो बिंदु हमारे दिए गए थे, बिंदु ए बी सी तथा डी भी एक समतलीय होंगे, एक समतलीय हैं। ठीक, तो ये हमारा प्रूफ हो जाएगा, इसी को हमें सिद्ध करना था। तो चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो यहाँ पर हमारा सवाल, इसमें भी वही चीज़ करना है। चार बिंदु दिए गए हैं ए बी सी डी, ठीक, और इनके जो निर्देशांक हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं क्रमशः। तो इसमें भी हमें यही चीज़ सिद्ध करना है कि चारों बिंदु क्या है, एक समतलीय है, ठीक। तो सिंपल सा बात यहाँ पर हमें क्या करना है, मान लेना है मूल बिंदु हमारा क्या है, ओ है, ठीक। तो माना मूल बिंदु, मूल बिंदु ओ के सापेक्ष, ठीक, ओ के सापेक्ष ए बी सी तथा डी के स्थिति सदिश, स्थिति सदिश, तो स्थिति सदिश क्रमशः यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्थिति सदिश क्रमशः ओ ए, तो ओ ए हमारा कितना हो जाएगा, जाएगा फोर आई कैप प्लस में यहाँ पर हो जाएगा फाइव जे कैप हो जाएगा, इनके पीछे I cap J cap K cap जोड़ दो, ठीक, बस और कुछ नहीं करना है, ये हो जाएगा। उसके बाद हमारा ओ बी हमारे पास कितना हो जाएगा, इसमें यहाँ पर हम लोग जोड़ेंगे तो आई कैप हो जाएगा, उसके बाद माइनस का जे कैप हो जाएगा, उसके बाद माइनस का के कैप हो जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर जाएगा ओ सी, तो ओ सी यहाँ पर कितना हो जाएगा, थ्री आई कैप हो जाएगा प्लस में नौ जे कैप हो जाएगा और प्लस का फोर के कैप हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा हमारा ओ डी, तो ओ डी कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर फोर आई कैप हो जाएगा प्लस में फोर जे कैप हो जाएगा और प्लस में फोर के कैप हो जाएगा, ठीक। यहाँ पर तो ये हो जाएंगे स्थिति सदिश। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, हम लोग निकालेंगे ए बी, इसमें भी वही वही चीज़ निकालना है, ए बी ए सी और ए डी, ठीक। निकाल कर हम लोग यहाँ पर इसको देखेंगे कि इसका त्रिगुणक रख देंगे, फिर देख लेंगे कि एक समतलीय है या नहीं, ठीक। तो ए बी हमारा कितना हो जाएगा, O B minus O A, तो ओ बी हमारे पास कितना है, तो ये हमारे पास जीरो आई कैप माइनस में जे कैप है और माइनस में के कैप माइनस ओ ए हमारे पास ये सबका चिन्ह अब इसमें बदल जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस का फाइव जे कैप माइनस का के, ठीक। और इसमें इसको घटाएंगे तो कितना बचेगा, यही बचेगा माइनस का फोर आई कैप ही होगा, और इसमें माइनस माइनस छः हो जाएगा, ठीक, और ये हो जाएगा माइनस माइनस एक एक दो हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर ए सी निकालेंगे, ठीक, तो ए सी हो जाएगा ओ सी माइनस ओ ए, ठीक। तो ओ सी हमारे पास कितना है, तो ओ सी हो जाएगा थ्री आई कैप प्लस का नौ जे कैप हो जाएगा और प्लस का फोर के कैप हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस और यहाँ पर हो जाएगा ओ ए, ओ ए हमारे पास हो जाएगा फोर आई कैप हो जाएगा, माइनस का फाइव जे कैप हो जाएगा, माइनस का के कैप हो जाएगा, ठीक। और इसको इसमें से घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का आई कैप बचेगा और नौ में से पाँच घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, प्लस का फोर जे कैप हो जाएगा और चार में से एक घटाएंगे तो प्लस का थ्री के कैप हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा हमारा ए डी निकालेंगे तो ए डी हो जाएगा हमारा ओ डी माइनस में ओ ए, ठीक, ओ ए हो जाएगा। और ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर देखो ये हो जाएगा फोर आई कैप हो जाएगा और प्लस में फोर जे कैप है और उसके बाद प्लस का फोर के कैप माइनस में ओ ए हमारे पास है फोर आई कैप माइनस में फोर फाइव जे कैप माइनस में के कैप, ठीक। और इसमें से इसको घटाएंगे तो दोनों जुड़ जाएंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा चार चार आठ आई कैप हो जाएगा और चार में से पाँच घटाएंगे तो यहाँ पर माइनस का जे कैप हो जाएगा, चार में से एक घटाएंगे प्लस का थ्री के कैप हो जाएगा, ठीक। तो ये आ गया हमारा ए बी, ए सी और ए डी। अब हम लोग इसका त्रिक अदिश त्रिगुणन निकालेंगे, अगर वो जीरो आ गया तो एक समतली होंगे, ठीक, तो नहीं तो नहीं होंगे, ठीक। तो देखो अब हम लोग जब इसका त्रिगुणन निकालेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर जाएगा माइनस का चार और इसको इससे गुणा करेंगे चार तीन बारह, इसमें इसको गुणा करेंगे तो माइनस माइनस प्लस तीन का नाम तीन हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस, देखो इसमें भी माइनस है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और इसको इसमें गुणा करेंगे तो माइनस का तीन हो जाएगा, माइनस लगाएंगे, इसको इसमें गुणा करेंगे तो माइनस माइनस, देखो इसमें माइनस लगा ना तो माइनस माइनस आठ तीन चौबीस हो जाएगा। उसके बाद माइनस का टू बन जाएगा ये वाला, इसको छोड़ देंगे, इसको छोड़ देंगे, तिरिया गुणा करेंगे तो एक हो जाएगा माइनस, इसमें गुणा करेंगे तो माइनस माइनस प्लस आठ सौ कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद अब देखो बारह तीन पंद्रह, पंद्रह चौको साठ हो जाएगा, ठीक। उसके बाद चौबीस, इसमें से तीन घटाएंगे कितना बचेगा, इक्कीस बचेगा, और इक्कीस गुणे छः करेंगे तो छः का नाम छः और छः दूनी कितना हो जाएगा, बारह, और उसके बाद बत्तीस से कितना हो जाएगा, तैंतीस, तैंतीस दून कितना हो जाएगा, छाछठ हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा। और उसके बाद अब यहाँ पर इसको इसको जोड़ देंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह, ये हो जाएगा माइनस का एक सौ छब्बीस, और ये देखो प्लस का एक छब्बीस है, और इसमें से इसको घटाएंगे तो ये हो जाएगा जीरो, ठीक, जीरो हो जाएगा। तो अतः हम बोल सकते हैं, अतः vector A B vector A C, ठीक, तथा वेक्टर ए डी एक समतली हैं, एक समतली हैं, ठीक, और इसीलिए इसीलिए बिंदु ए बी सी तथा डी एक समतलीय हैं, एक समतलीय हैं, ठीक। तो ये हमारा प्रूफ हो जाएगा, ठीक। तो चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर ग्यारह का सी नंबर सवाल है। यहाँ पर लिखा है सिद्ध कीजिए कि चार बिंदु, और यहाँ पर एक बिंदु ये है, एक बिंदु ये है और एक बिंदु ये है और एक ही बिंदु ये है, ठीक। तो एक ही समतल में है, ये चीज़ हमें सिद्ध करना है, ठीक। तो सभी तीनों सवाल वैसे इसमें ग्यारह नंबर में सेम ही थे, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले मान लेंगे, माना मूल बिंदु हमारा क्या है, ओ मान लेते हैं। मूल बिंदु ओ के सापेक्ष, ओ के सापेक्ष बिंदु ए बी सी तथा डी के स्थिति सदिश क्रमशः, स्थिति सदिश क्रमशः, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा ओ ए, तो ओ ए हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा। यहाँ पर देखो बाकी सब जीरो जीरो है, तो यहाँ पर पहला है तो यानी इसको हम लोग आई कैप बना देंगे, बाकी सब जीरो है तो उनको लिखने की जरूरत नहीं, ठीक। उसके बाद ओ बी, तो ओ बी यहाँ पर कितना है, तो इसमें है जे कैप, तो यहाँ पर सीधा जे कैप लिख देंगे। उसके बाद ओ सी, तो ओ सी हमारे पास यहाँ पर कितना है, ये देखो के कैप, ठीक। और बाकी ओ डी, तो ओ डी कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आई कैप और प्लस में जे कैप और माइनस में ये के कैप हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गया। अब यहाँ पर हम लोग निकालेंगे ए बी, ए बी निकालेंगे तो हो जाएगा ओ बी माइनस में ओ ए, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वेक्टर, सॉरी इसमें हो जाएगा जे हो जाएगा, ठीक। तो जे कैप और माइनस में ये हो जाएगा आई कैप, ठीक। उसके बाद यहाँ पर निकालेंगे ए सी, तो ए सी कितना हो जाएगा, ओ सी माइनस में ओ ए, ठीक। तो ये हो जाएगा के कैप और माइनस में आई कैप। उसके बाद यहाँ पर निकालेंगे ए डी, तो ए डी हो जाएगा ओ डी माइनस में ओ ए, ठीक। तो ओ डी, ओ डी हमारे पास ये है, ओ ए घटाएंगे मतलब आई कैप से आई कैप कट जाएगा, बाकी यहाँ पर क्या बचेगा, जे कैप बचेगा, माइनस का के कैप बचेगा, ठीक। ये आ गया। अब यहाँ पर क्या होगा, हम लोग इन तीनों का त्रिगुणन निकालेंगे, ठीक, अदिश त्रिगुणन। तो यहाँ पर हो जाएगा ए सी और ये हो जाएगा हमारा ए डी, ठीक, और बराबर में ये हो जाएगा हमारा, देखो इसका गुणांक कितना है, पहला इसमें आई है, आई है कितना है, माइनस का एक है, ठीक। तो यहाँ पर माइनस का एक लिख देंगे, इसका गुणांक कितना है, एक हो जाएगा, बाकी के नहीं है तो जीरो लिख देंगे, और बाकी इसमें के है तो के के स्थान पर एक लिखेंगे, आई के स्थान पर माइनस वन लिखेंगे, और जे इसमें नहीं है तो इसमें जीरो लिख देंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो आई नहीं है इसमें, ठीक, तो इसमें आई के स्थान पर जीरो, बाकी इसके स्थान पर एक, इसके स्थान पर माइनस का एक हो जाएगा, ठीक। ये हो जाएगा। इसको अब हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का एक और उसके बाद तिरिया गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा, इसमें तिरिया गुणा करेंगे माइनस का वन हो जाएगा माइनस, और यहाँ पर हो जाएगा वन, और उसके बाद फिर इसको इससे गुणा करेंगे तो एक हो जाएगा माइनस, इसको इससे गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा, उसके बाद आ, प्लस का ये पूरा पूरा जीरो हो जाएगा, ठीक, बाकी इसके अंदर कुछ भी हो, ठीक, जीरो हो जाएगा। और यहाँ पर कितना हो जाएगा, माइनस ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एक अन्नम एक हो जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर एक अन्नम एक हो जाएगा, माइनस का एक हो जाएगा, तो एक में से एक घटाएंगे जीरो आ जाएगा, ठीक। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ए बी, ए सी और वेक्टर ए डी ये क्या है, ये एक समतली है। अगर मतलब इनका जीरो आ गया ना मान, इसलिए एक समतली है, ये एक समतली है, तो जो दिए गए चार बिंदु दिए गए हैं ये भी एक समतली होंगे, ठीक। तो यहाँ पर आप लिख देना, ठीक। I hope आप सवाल समझ गए। तो चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर बारह यहाँ पर भी लिखा है यक्स का मान, वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए यहाँ पर चार बिंदु दिए गए हैं, ए बी सी ऐसे करके बिंदु दिए गए हैं। आ, तो यहाँ पर ये सिद्ध करना, ये मतलब है कि जिसके लिए चार बिंदु ये क्या है, एक समतली, ये कंडीशन दिया हुआ है, ठीक। तो अब आपको ये यक्स का मान ज्ञात करना है, ठीक। तो एक समतली है तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले ये, ये जो दिए गए हैं, मतलब ए का स्थिति सदिश क्या हो जाएगा, तो माना मूल बिंदु ओ के सापेक्ष, मूल बिंदु ओ के सापेक्ष, ठीक। तो ओ के सापेक्ष यहाँ पर ए का स्थिति सदिश क्या हो जाएगा, ओ ए हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा यहाँ पर थ्री आई कैप हो जाएगा, प्लस का टू जे कैप प्लस का टू जे कैप और प्लस का के कैप हो जाएगा, ठीक। उसके बाद ओ बी कितना हो जाएगा, तो ओ बी हो जाएगा हमारा चार एक्स हो जाएगा, सॉरी चार आई कैप हो जाएगा, प्लस में यक्स जे कैप हो जाएगा और प्लस में फाइव के कैप हो जाएगा, ठीक। उसके बाद ओ सी हमारे पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर चार आई कैप हो जाएगा, प्लस का टू जे कैप हो जाएगा और माइनस का टू के कैप हो जाएगा, ठीक। उसके बाद ओ डी कितना हो जाएगा, देखो ओ डी ये है हमारे पास, तो ये हो जाएगा छः आई कैप हो जाएगा, प्लस का फाइव जे कैप हो जाएगा और प्लस का सॉरी माइनस में, ठीक, माइनस का के कैप हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ए बी ए सी निकाल लेंगे, सिंपल सी बात है। तो ए बी निकाल लेंगे, फिर उसके बाद ए बी कितना हो जाएगा, ओ बी माइनस में ओ ए, तो ओ बी हमारे पास कितना है, ओ बी है चार आई कैप है और प्लस में यक्स जे कैप है और उसके बाद माइनस में आ, प्लस में फाइव के कैप है माइनस में, ये माइनस करेंगे तो सबके चिन्ह बदल जाएंगे, तो आई कैप हो जाएगा माइनस का टू जे कैप हो जाएगा माइनस का के कैप हो जाएगा। इसमें इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर चार में से तीन घटाएंगे तो एक आई कैप बचेगा, प्लस में ये हो जाएगा हमारा यक्स माइनस का दो हो जाएगा, ठीक, यक्स माइनस दो का और ये जे कैप हो जाएगा, प्लस में पाँच में से एक के घटाएंगे तो चार के बचेगा, ये हो जाएगा। उसके बाद अब यहाँ पर हम लोग निकालेंगे ए सी, तो ए सी कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ओ सी माइनस में ओ ए, ठीक। तो O C minus O A, O C हमारे पास ये है चार आई कैप हो जाएगा प्लस का टू जे कैप हो जाएगा और माइनस का टू के कैप हो जाएगा माइनस में ओ ए हमारे पास है थ्री आई कैप माइनस का टू जे कैप माइनस का के कैप, और यहाँ पर चार में से तीन घटाएंगे तो एक आई कैप बचेगा और दो दो ये से ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक। उसके बाद बाकी इसमें इसमें जोड़ेंगे तो माइनस का थ्री के कैप हो जाएगा, ठीक। उसके बाद अब यहाँ पर हम लोग निकालेंगे ए डी, तो ए डी क्या हो जाएगा, ए डी हो जाएगा हमारा ओ डी माइनस में ओ ए, ठीक। तो ओ डी हमारे पास ये है, यानी छः आई कैप है प्लस का फाइव जे कैप है और माइनस का के कैप माइनस में। ओ ए हमारे पास है थ्री आई कैप है माइनस का टू जे कैप है और माइनस का के कैप है। इसमें से इसको घटाएंगे तो छः में से तीन घटाएंगे तीन बचेगा, ठीक, थ्री आई कैप हो जाएगा। पाँच में से दो घटाएंगे प्लस का three K cap sorry J cap हो जाएगा और इसके बाद एक के ये एक के ये minus minus two K cap हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गए हमारे ए बी, ए सी और ए डी। अब इसका हम लोग निकालेंगे अदिश त्रिक गुणन, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा vector A B, vector A C और वेक्टर ए डी। और ये क्या है, मतलब यहाँ पर देखो सवाल में देखो ना कि ये जो चारों बिंदु हैं ये एक समतली है, ये चीज खुद सवाल आपसे बता रहा है कि ये एक समतली है, तब आपको x का मान ज्ञात करना है, ठीक। तो एक समतली यहाँ पर सिद्ध नहीं करना है, वो खुद बता रहे हैं कि एक समतली है, ठीक। अगर एक समतली है तो यानी इनका वैल्यू जीरो आना चाहिए फिर, ठीक, यानी जीरो है, इसका मतलब कि मतलब इसका जो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है वो कितना है, जीरो है। तो अब यहाँ पर हम लोग यहाँ पर निकालेंगे, तो यहाँ पर ए बी, ए बी कितना है, ए बी ये है एक और उसके बाद ये हो जाएगा एक और ये हो जाएगा यक्स माइनस दो और उसके बाद ये के में कितना है गुणांक चार है, ठीक। उसके बाद इसमें देखेंगे तो इसका गुणांक एक है, बाकी जे है ही नहीं, उसका जीरो लिख दो, के है माइनस तीन, ठीक। उसके बाद इसमें देखेंगे तो तीन, तीन माइनस दो हो जाएगा, ठीक, बराबर जीरो हो जाएगा। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एक और उसके बाद इसको तिर्यक गुणा करेंगे जीरो, इसको तिर्यक गुणा करेंगे तो तीन त्रिक का नौ माइनस माइनस प्लस हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा यक्स माइनस दो, ठीक। और उसके बाद में फिर इसको इससे गुणा करेंगे तो माइनस का दो हो जाएगा, इसको इससे गुणा करेंगे तो माइनस लगाओ पहले और इसको इसमें गुणा करेंगे तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, देखो माइनस में ना तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और उसके बाद प्लस में चार, ठीक। अब इसमें क्या करेंगे, इसको इससे गुणा करेंगे तो तीन हो जाएगा, इसमें इसको गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ठीक, सिंपल सी बात है, और बराबर जीरो यहाँ पर है, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा नौ का नौ नौ और उसके बाद उसके बाद उसके बाद ये नौ में से दो घटाएंगे कितना बचेगा, सात बचेगा, सात में इसमें गुणा करेंगे तो सात यक्स हो जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये इधर से सात से गुणा करेंगे दो में तो सात दूना चौदह हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में यहाँ पर तीन चार तीन कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, बराबर जीरो हो जाएगा। तो ये हो जाएगा बारह और आ, मतलब चौदह हो जाएगा, ठीक। चौदह में बारह हम लोग जब जोड़ेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा और इसके बाद नौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चार दो छः और नौ छः पंद्रह पाँच हासिल एक और दो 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 तीन, ठीक।
ये हो जाएगा प्लस का पैंतीस और माइनस का सात एक्स बराबर में जीरो, और जब हम लोग इसको इधर भेज देंगे तो ये हो जाएगा सात एक्स माइनस में ना इधर प्लस में हो जाएगा, सात पचे पैंतीस होता है, मतलब एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये सवाल नंबर हमारा तेरह है और सवाल नंबर तेरह में तीन सवाल हैं ए बी सी, ठीक। तो ए नंबर सवाल है, यहाँ पर लिखा है वेक्टर ए वेक्टर बी और यहाँ पर वेक्टर सी प्लस में डी, ये आपको सिद्ध करना है कि ये इतने के बराबर होता है, ठीक। चलो हम लोग यहाँ पर ऐसा करते हैं ना, लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलते हैं तो हमें राइट हैंड साइड मिल जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर ये कितना है, ये है वेक्टर ए है, वेक्टर बी है और उसके बाद है वेक्टर सी प्लस में वेक्टर डी है, ठीक। तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं वेक्टर ए और उसके बाद डॉट में यहाँ पर वेक्टर बी और यहाँ पर क्रॉस करके इन दोनों का क्रॉस करके लिख सकते हैं, ठीक। मतलब इसको डॉट में लिख देंगे, इन दोनों को क्रॉस कर देंगे, ठीक। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं वेक्टर, वेक्टर सी प्लस में वेक्टर डी, ठीक, ऐसे भी करके लिख सकते हैं, है ना। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, चलो इसको बड़ा ब्रैकेट बना देते हैं और इसको छोटे ब्रैकेट के अंदर बंद कर देते हैं, ठीक, ऐसा हो जाएगा। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये इसको ऐसे ही ले नहीं, वेक्टर ए को भी ऐसे ही लिखे रहने दो, बाकी इसको इस वेक्टर बी से हम लोग जब इसमें गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा वेक्टर बी और क्रॉस में वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। इसका क्रॉस प्रोडक्ट निकालेंगे इसके साथ, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यानी कि बी को क्रॉस करेंगे डी के साथ तो ये हो जाएगा बीच में प्लस लिखा, प्लस लगा दो तो ये हो जाएगा बी क्रॉस डी हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। अब हम लोग इससे इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, इसमें जब करेंगे तो हो जाएगा वे ए और उसके बाद में डॉट, ठीक, डॉट वी क्रॉस सी हो जाएगा और उसके बाद जब इसके साथ करेंगे तो हो जाएगा प्लस में ए और डॉट वी क्रॉस डी हो जाएगा, ठीक। तो देखो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं, इसमें देखो ए है बी है सी है, ठीक, एक क्रम से ऐसे लिखे हैं तो ऐसे ही लिख देंगे vector A vector B vector C, ठीक। तो इसको इस ब्रैकेट के अंदर बंद कर देंगे, बाकी इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं वेक्टर ए उसके बाद बी है फिर डी है, ठीक, वेक्टर बी वेक्टर डी, ठीक, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक। तो बस इसी चीज़ को हमें लाना था, ये देख सकते हो, ठीक, यहाँ पर इसी चीज़ को मतलब हमें प्रूव करना था। ये हमारा हो जाएगा राइट हैंड साइड, तो ये हो जाएगा हमारा प्रूफ, ठीक। तो आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये सवाल नंबर बी है, ठीक, इसमें भी हमें सिद्ध करना है इसके बराबर इतना, ठीक। तो चलो हम लोग यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, वेक्टर ए प्लस में वेक्टर बी और वेक्टर बी और ये वेक्टर सी प्लस में ए, ये लिखा हुआ, ठीक। इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं मतलब इसको डॉट में बना देंगे, इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट कर देंगे, ठीक। तो यहाँ पर क्रॉस कर देंगे तो ये हो जाएगा वेक्टर बी क्रॉस में ये हो जाएगा वेक्टर सी प्लस में ए, ठीक। तो इसको ब्रैकेट के अंदर, इसको बड़ा ब्रैकेट के अंदर बंद कर देते हैं, ठीक।
तो यहाँ पर हो जाएगा वेक्टर ए और डॉट में अब हम लोग क्या करेंगे, इसको इसमें गुणा करेंगे तो हो जाएगा वेक्टर बी और क्रॉस में वेक्टर सी हो जाएगा और प्लस में इसमें गुणा करेंगे तो हो जाएगा वेक्टर बी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। अब हम लोग इसको इसमें गुणा करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा वेक्टर ए और डॉट में vector B cross vector C हो जाएगा और प्लस में यहाँ पर क्या हो जाएगा, वेक्टर ए हो जाएगा, डॉट मतलब इसमें करेंगे तो हो जाएगा वेक्टर बी और क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा। अब देखो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसमें जैसे क्रम से लिखा वैसे लिखना, ठीक, कैसे ए बी सी, तो vector A vector B vector C, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, अदिश त्रिगुणन के रूप में लिख सकते हैं, ठीक, ऐसे। और फिर उसके बाद इसको हम लोग लिख सकते हैं वेक्टर ए है, फिर बी है, फिर ए है, ठीक, तो वेक्टर बी और वेक्टर ए है। तो देखो मैंने आपको बताया था कि जब आपको दो वेक्टर सेम मिल जाए, ठीक, अदिश त्रिगुणन के अंदर अगर आपको दो वेक्टर सेम मिल जाए तो उसका वैल्यू क्या हो जाता है, पूरा जीरो हो जाता है, ठीक। तो यहाँ पर आप लिख भी सकते हो, चूंकि यहाँ पर जो यहाँ पर जो vector A vector B vector A है इसके बराबर कितना है, जीरो है, ठीक। तो इसलिए यहाँ पर सिर्फ हमारा ये बचेगा, बाकी ये तो जीरो हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा vector A vector B vector C, ठीक, यही सिर्फ बचेगा और यही हमें प्रूफ करना था, आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक, ये चीज़ हमें प्रूफ करना था, तो ये हो गया हमारा प्रूफ, ठीक। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर सी है। अब इस सवाल को हम लोग लगाएंगे तो यहाँ पर इसको बना देंगे लेफ्ट हैंड साइड। तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ये है आ, इसको हम लिख सकते हैं वेक्टर ए प्लस में बी है और ये सी है, ये है सी प्लस में ए है। तो देखो इसको हम लोग बना सकते हैं ऐसे, वेक्टर ए प्लस में वेक्टर बी और क्रॉस और डॉट में यहाँ पर लिख देंगे वेक्टर सी, इन दोनों को मतलब क्रॉस में कर देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा वेक्टर सी प्लस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। और जब इसमें इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, vector B vector A plus में बी और डॉट में आ, ये हो जाएगा, इसमें इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो जाएगा सी क्रॉस सी बन जाएगा और प्लस में इसको इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा बन जाएगा, आ, मतलब ये हो जाएगा वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर ए, ठीक। तो अब देखो अब इसका वैल्यू क्योंकि जीरो होता है तो यहीं पर जीरो लिख देते हैं, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा वेक्टर ए प्लस में वेक्टर बी और डॉट में फिर ये देखो जीरो हो जाएगा तो ये मतलब इसको नहीं लिखेंगे, बाकी ये बचेगा, फिर इसको लिख देंगे तो यानी कि सी क्रॉस में ए, ठीक। तो अब इसको हम लोग क्या करते हैं, देखो यहाँ पर वेक्टर ए है प्लस में वेक्टर बी है, तो हम लोग सबसे पहले वेक्टर ए से इसमें गुणा कर देते हैं, फिर वेक्टर बी से कर देंगे, ठीक। तो ये कैसे बन जाएगा, जब इसमें ए से करेंगे तो हो जाएगा वेक्टर ए और वेक्टर सी और ये हो जाएगा क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में इस तरीके से हो जाएगा वेक्टर बी और डॉट में वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक।
ये हो जाएगा। देखो इसके स्थान पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसके स्थान पर हम लोग लिख सकते हैं वेक्टर ए और वेक्टर सी, वेक्टर ए, ठीक। उसके बाद प्लस में यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, इसके स्थान पर लिख देंगे वेक्टर बी, वेक्टर सी और वेक्टर ए, ठीक। तो इसके देखो इन दोनों में ये दोनों सेम है, सेम है तो इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा, सिर्फ यही बचेगा, ठीक। तो देखो सिर्फ आपके पास ये बचेगा, ठीक। अब इसको आप कैसे बनाओगे, देखो जब हम लोग यहाँ पर इसको यहाँ कर देंगे तो यहाँ पर माइनस चिन्ह लग जाएगा, ठीक। ये हो जाएगा वेक्टर बी, ये हो जाएगा वेक्टर ए और ये हो जाएगा वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। अब हम लोग इस ए को फिर यहाँ पर करेंगे, फिर इसका चिन्ह बदल जाएगा, ठीक। तो ये माइनस देखो पहले से था, अब यहाँ पर एक माइनस और आ जाएगा तो ये बन जाएगा प्लस, और इसको यहाँ पर कर देंगे तो ये हो जाएगा वेक्टर ए और ये बी हो जाएगा ए के स्थान, ठीक, वेक्टर बी और ये वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर जो हमें आ, मतलब यहाँ पर जो हमें सिद्ध करना था, तो ये देखो प्लस में हो गया ना, तो प्लस का चिन्ह तो लिखते नहीं, तो यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर हो जाएगा vector B, vector A, vector B और ये हो जाएगा वेक्टर सी, ठीक। तो ये हमें प्रूफ करना था, तो ये हमारा हो जाएगा राइट हैंड साइड, मतलब इसी को हमें प्रूफ करना था। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर चौदह है, और इस सवाल नंबर चौदह में बहुत सवाल हैं, ठीक, बहुत सवाल नहीं मतलब पाँच सवाल हैं, ठीक, आ, मतलब A B C D E करके दिए हैं, ठीक। तो पहला नंबर सवाल है यहाँ पर, ये बहुत मस्त सवाल है। देखो यहाँ पर सवाल में बोल रहा कि यदि सदिश वेक्टर ए, वेक्टर बी तथा वेक्टर सी समतली है, ठीक। देखो मतलब ये कंडीशन दिया हुआ है यहाँ पर कि अगर ये समतली हैं, कौन कौन से vector A, vector B, vector C समतली हैं, तो हमें सिद्ध करना है कि ये जो दिए तीनों दिए गए हैं ये भी समतली हैं, ठीक। ये चीज़ हमें सिद्ध करना है। तो देखो हमें पास दिया क्या है, आ, दिया है, देखो आ, दिया है मतलब ये अगर समतली हैं तो इनका जो अदिश त्रिगुणन होगा वो कितना हो जाएगा, वो जीरो के बराबर होगा, ठीक। तो ये चीज़ हमें दिया हुआ है, ठीक। आ, तो ये अभी काम आएगा, ठीक। अब हम लोग इसको सिद्ध करते हैं कि ये समतली है या नहीं है, ठीक। तो हमें मतलब इसको सिद्ध करना है। तो अगर ये समतली होगा तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो पहले इसको लिख लेते हैं, ठीक। वेक्टर ए वेक्टर प्लस में वेक्टर बी, और क्या दिया है, वेक्टर बी प्लस में वेक्टर सी और वेक्टर सी प्लस में वेक्टर ए है, ठीक। अगर ये है तो देखो हम लोग क्या करते हैं, इसको डॉट में कर देंगे, इन दोनों को क्रॉस कर देंगे, ठीक। तो ऐसे मतलब ऐसे भी करके लिख सकते हैं, ठीक। तो इसलिए हम लोग इसको ऐसे लिख देंगे ताकि हम इसको सिद्ध कर सकें, मतलब प्रूव कर सकें। तो ये हो जाएगा, और ये हो जाएगा वेक्टर बी प्लस में वेक्टर सी है, और क्रॉस हो जाएगा वेक्टर सी प्लस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। ये हो जाएगा। अब यहाँ पर इसको ध्यान से करना, तो ये हो जाएगा वेक्टर ए प्लस में वेक्टर बी हो जाएगा क्रॉस, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो इसको हम लोग, इस पूरे को हम लोग इसी में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वेक्टर वी प्लस में वेक्टर सी और उसके बाद क्रॉस हो जाएगा वेक्टर सी, ठीक, प्लस में इसको इसमें फिर करेंगे तो ये हो जाएगा वेक्टर वी प्लस में वेक्टर सी और क्रॉस में हो जाएगा वेक्टर ए, ठीक। उसके बाद अब वेक्टर सी से इसमें सब में गुणा कर देंगे, वेक्टर ए से इसमें सब में गुणा कर देंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा वेक्टर ए प्लस में वेक्टर वी और यहाँ पर हो जाएगा, इसमें करेंगे तो वेक्टर वी हो जाएगा और क्रॉस में वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में इसमें करेंगे तो वेक्टर सी हो जाएगा, क्रॉस में वेक्टर सी हो जाएगा, प्लस में इसमें करेंगे तो हो जाएगा वेक्टर वी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा और प्लस में वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। तो देखो इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा क्योंकि वेक्टर सी प्लस में वेक्टर सी है, सेम है, तो इसलिए ये जीरो हो जाएगा। और उसके बाद में फिर क्या करेंगे हम लोग, ये जीरो पूरा हो जाएगा तो इसको हम लोग ए प्लस बी को इसमें करेंगे, फिर उसके बाद मतलब देखो ए से इसमें पहले करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ए डॉट में वेक्टर बी और उसके बाद क्रॉस में वेक्टर सी हो जाएगा, बाकी ये जीरो हो गया, इसमें करना ही नहीं। फिर ए से इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस में वेक्टर, वेक्टर ए हो जाएगा और डॉट में ये हो जाएगा वेक्टर वी क्रॉस में वेक्टर ए, ठीक। उसके बाद प्लस में अब ए से इसमें देखो पहले ए से हम बारी बारी सब में गुणा कर रहे हैं, ए को उठाया इसमें गुणा किया, फिर इसमें गुणा किया, फिर इसमें किया, बाकी ये तो जीरो है तो इसमें कर दिया ना, अब इसमें करेंगे तो वेक्टर ए हो जाएगा dot vector C cross vector A, ठीक। अब बी या मतलब कि ए से सब में कर दिया ना, अब बी से करेंगे बारी बारी से ना, बी से इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये जाएगा वेक्टर बी डॉट में वेक्टर बी क्रॉस में वेक्टर सी, ठीक, ओके। अब इसमें करेंगे ये जीरो, इसमें करेंगे तो ये हो जाएगा vector B dot vector B cross में वेक्टर ए, ठीक। उसके बाद प्लस में इसमें करेंगे वेक्टर बी से तो वेक्टर बी हो जाएगा क्रॉस में वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक, डॉट में और ये हो जाएगा क्रॉस में, तो ये हो जाएगा। अब देखो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, सिंपल सी बात है, इसको हम लोग लिख सकते हैं वेक्टर ए, मतलब अदिश त्रिगुणन के रूप में लिखेंगे तो ये हो जाएगा हमारा ऐसे, फिर उसमें उसके बाद प्लस में यहाँ पर क्या लिखा हुआ है वेक्टर ए, उसके बाद बी ए, ठीक, वेक्टर बी वेक्टर ए हो जाएगा। तो ये जैसे क्रम से लिखे होते हैं ना वैसे ही क्रम से में इसको लिखना होता है, ठीक, vector A vector C vector A, ठीक। और ये कैसे है, ये है vector B vector B vector C, ठीक। और उसके बाद इसको जब हम लोग यहाँ पर लिखेंगे प्लस में वेक्टर बी और वेक्टर बी वेक्टर ए और प्लस में ये हो जाएगा vector B vector C vector A हो जाएगा, ठीक। तो अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये जीरो हो जाएगा क्योंकि इसमें डबल है और इसमें भी डबल वेक्टर है, इसमें भी डबल वेक्टर, इसमें भी डबल वेक्टर है, तो ये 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 सब जीरो हो जाएंगे, ठीक। तो ये बचेगा, फिर ये बचेगा, तो क्या क्या बचेगा, वेक्टर ए बचेगा और वेक्टर बी हो जाएगा, वेक्टर सी हो जाएगा और प्लस में बचेगा हमारा वेक्टर बी और वेक्टर सी और वेक्टर ए, ठीक, ये बचेगा, बाकी सब जीरो हो जाएंगे। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो इसको अभी हम लोगों ने इसको बनाया था तो ये वेक्टर ए बी सी बन जाएगा, ठीक। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ से देखो ए को हम लोग यहाँ पर का भेजेंगे तो माइनस चिन्ह लग जाएगा, फिर ए को हम लोग यहाँ पर भेजेंगे, बी को यहाँ पर कर देंगे, मतलब जब इनका स्थान चेंज करेंगे तो माइनस का चिन्ह लग जाता है। अब पहले इसका चेंज करेंगे तो एक माइनस लगेगा, दूसरा चेंज करेंगे मतलब ए को हमें सबसे आगे ले जाना, ठीक। तो फिर दोबारा जब ए यानी दोबारा मतलब ये स्टेप करेंगे, इसको चेंज करेंगे इसका स्थान, ए का स्थान, तो फिर जीरो, फिर सॉरी फिर माइनस हो जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, क्योंकि एक माइनस पहले से हो गया था, ठीक। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं इसी रूप में, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा वेक्टर ए बन जाएगा, वेक्टर बी बन जाएगा, वेक्टर सी बन जाएगा, ठीक। आप समझ रहे हो ना यहाँ पर क्या कैसे कैसे हुआ। तो, तो ये बन जाएगा हमारा कितना, एक एक हो जाएगा दो, ठीक, एक एक हो जाएगा दो, आ, मतलब vector A vector B vector C, देखो दोनों सेम है ना, तो एक एक जोड़ देंगे दो बन जाएगा, ठीक। तो ये हो गया। अब देखो इसको हमें सिद्ध क्या करना था, इसको हमें सिद्ध करना था कि ये समतली है, मतलब ये जो तीनों दिए गए थे ये समतली हैं, लेकिन यहाँ पर तो समतली है ही नहीं। देखो ना यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जीरो आया नहीं आया, इसका मतलब समतली नहीं है ना। लेकिन ये तो हमें सिद्ध करना था, अब सिद्ध करना था तो समतली लाना पड़ेगा, है ना। तो अब ये कैसे होगा, देखो यहाँ पर, इसीलिए मैंने आपको बताया था ना, बहुत मस्त सवाल है। देखो आ, ये देखो यहाँ पर दिया गया है सवाल में, इसीलिए कंडीशन दे दिया गया है कि अगर ए बी सी समतली है तो हमें इसको सिद्ध करना है। तो ये तो हमें दिया हुआ ना कि इसके बराबर जीरो, इसके बराबर जीरो ही दिया गया है, ये चीज यही तो है, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे, मतलब कि इसके स्थान पर जीरो लिख सकते हैं। अगर इसके स्थान पर जीरो लिखेंगे तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा, ठीक। जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे दो में तो जीरो हो जाएगा। अब आ गया ना इसका वैल्यू जीरो, तो अगर इसका वैल्यू जीरो आ गया तो इसका मतलब ये भी समतली है, तो ये भी समतली है, तो ये हमारा प्रूव्ड हो जाएगा। तो अतः हम लिख सकते हैं, अतः दिए गए दिए गए सदिश भी समतली है, ठीक, समतलीय है, तो आई होप आप समझ गए होंगे। चलो फिर अगला सवाल देखते हैं। देखो आ, वैसे सवाल नंबर जो बी है ना आ, ये दोनों मतलब सवाल नंबर ए और बी दोनों मतलब उल्टा उल्टा बोले ना। देखो उसमें बोला था कि अगर vector A vector B vector C एक समतली है तो हमें ये भी एक समतली है, ऐसे बोला था। इसमें क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा कि यदि सदिश ये और ये और ये, ठीक, अगर ये एक समतली है तो इस बार हमें सिद्ध करना है कि vector A vector B vector C भी समतली है। समझ रहे हो ना, है ना, एकदम उल्टा दिया गया है, ठीक। तो देखो आ, इसको अगर ये एक समतली है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं वेक्टर ए और प्लस में वेक्टर बी और वेक्टर बी प्लस में वेक्टर सी और ये है वेक्टर सी प्लस में वेक्टर ए। अगर ये एक समतली है तो जीरो के बराबर होगा, इसका जो अदिश त्रिगुणन होगा, ठीक, जीरो के बराबर हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको डॉट में लिख देंगे, इन दोनों को क्रॉस में कर देंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा वेक्टर ए प्लस में वेक्टर बी और ये हो जाएगा वेक्टर बी और प्लस में वेक्टर सी और इन दोनों को मतलब क्रॉस में लिख देंगे, ठीक। और ये क्या है, जीरो के बराबर है। इसको हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा वेक्टर ए प्लस में वेक्टर बी और उसके बाद यहाँ पर सी सी इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो जाएगा वेक्टर बी, आ, इसमें करेंगे तो vector B cross vector C हो जाएगा, प्लस में इसमें करेंगे तो vector C cross vector C हो जाएगा और प्लस में वेक्टर इसमें इसमें करेंगे तो vector B cross vector A हो जाएगा, उसके बाद प्लस में इसमें करेंगे तो वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। ये हो जाएगा नहीं हो जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर इसके स्थान पर जीरो हो जाएगा, ठीक, इसके स्थान पर हो जाएगा जीरो, तो ये जीरो काम खत्म हो गया। अब यहाँ पर इस देखो अब वेक्टर ए से हम लोग इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा vector A dot vector B cross vector C, इसमें करेंगे इसमें जीरो, इसमें करेंगे तो प्लस में हो जाएगा vector B sorry vector A और डॉट में वेक्टर बी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा। उसके बाद प्लस में जब वेक्टर ए से इसमें गुणा करेंगे तो वेक्टर ए हो जाएगा डॉट में वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा। उसके बाद प्लस में अब बी से सब में बारी बारी गुणा करेंगे, इसमें करेंगे तो हो जाएगा वेक्टर बी डॉट और vector C B cross C हो जाएगा, प्लस में ये हो जाएगा हमारा वेक्टर बी और इसमें करेंगे तो वेक्टर बी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा और उसके बाद प्लस में वेक्टर बी डॉट में वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। अब देखो इसको हम लोग अदिश त्रिगुणन के रूप में लिख सकते हैं ऐसे, देखो ये हो जाएगा vector A vector B vector C हो जाएगा और प्लस में इसको जब लिखेंगे तो हो जाएगा vector A vector B vector A हो जाएगा, इसको जब लिखेंगे तो प्लस में हो जाएगा vector A vector C vector A हो जाएगा और प्लस में इसको बराबर लिख दो जीरो बराबर जीरो है, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, यहाँ पर ये लिख दिया, ये बचा, ठीक, vector B vector B vector C हो जाएगा और उसके बाद प्लस में ये हो जाएगा vector B vector B vector A हो जाएगा और प्लस में vector B vector C vector A हो जाएगा और बराबर का जीरो हो जाएगा, ठीक। देखो ये डबल, ये भी, इसमें भी डबल, इसमें भी डबल, इसमें भी डबल, तो सब जीरो हो जाएंगे। बचेगा क्या, बचेगा vector A vector B vector C बचेगा और इधर ये लास्ट में ये बचेगा, ठीक। Vector B vector C vector A बचेगा और ये बराबर का जीरो है। अब देखो ये क्या हो जाएगा, इसको यहाँ पर लाएंगे माइनस लग जाएगा, फिर इसको यहाँ पर भेज देंगे ए को तो फिर प्लस का बन जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर मतलब ये हो जाएगा ए बी सी, ठीक। तो ये भी हो जाएगा A vector B vector C और ये भी हो जाएगा vector A vector B vector C बराबर जीरो हो जाएगा। तो एक एक कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो ये हो जाएगा vector A vector B vector C हो जाएगा बराबर का जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो ये दो क्या है, गुणा में है, गुणा में है तो इसको हम इधर भेज सकते हैं, भेज सकते हैं ना, तो भेज देंगे तो कितना हो जाएगा, भाग में हो जाएगा नहीं हो जाएगा, तो हो जाएगा vector A vector B vector C बराबर हो जाएगा जीरो बटा दो। अब दो को जीरो से भाग करो तो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा vector A vector B vector C बराबर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक, जीरो हो जाएगा। तो आ गया ना यहाँ पर। अब इसका मतलब क्या हुआ, अतः हम बोल सकते हैं अतः वेक्टर ए और मतलब यहाँ पर लिख दो सदिश vector A comma vector B तथा वेक्टर सी समतली हैं या एक समतली हैं, ठीक, समतली हैं। तो इसी को हमें प्रूव करना था। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल सी नंबर सी नंबर सवाल है। यहाँ पर लिखा है आ, इसको हमें सिद्ध करना है कि ये एक समतली है, ठीक, इस चीज़ को हमें सिद्ध करना है, ठीक। तो देखो यहाँ पर सिंपल सा है, इसको हम लोग अदिश त्रिगुणन के रूप में लिखेंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा vector A minus vector B और vector B minus vector C हो जाएगा और उसके बाद ये हो जाएगा वेक्टर सी माइनस का वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। और इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको देखो इसको डॉट में लिख देंगे, इन दोनों क्रॉस में कर देंगे तो हो जाएगा vector A vector B vector ये हो जाएगा और डॉट में यहाँ पर हो जाएगा vector B minus vector C हो जाएगा और क्रॉस में वेक्टर सी माइनस का वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर आ, ये हो जाएगा vector A minus vector B हो जाएगा और उसके बाद डॉट में अब देखो इस सी को इसमें गुणा करेंगे तो हो जाएगा वेक्टर बी और उसके बाद क्रॉस में वेक्टर सी हो जाएगा माइनस, इसमें जब गुणा करेंगे तो जाएगा वेक्टर क्रॉस वेक्टर सी हो जाएगा माइनस, इसमें गुणा करेंगे तो जाएगा वेक्टर बी क्रॉस में वेक्टर ए, उसके बाद माइनस माइनस इसमें हो जाएगा प्लस, इसमें इसमें करेंगे तो वेक्टर सी प्लस में सॉरी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। अब देखो ये हो जाएगा जीरो, ठीक, क्योंकि ये सी क्रॉस सी है, दोनों सेम है, जीरो हो जाएगा।
अब वेक्टर इस इसमें बराबर मतलब बारी बारी कर देंगे गुणा, तो ये हो जाएगा वेक्टर ए और dot vector B cross vector C हो जाएगा। उसके बाद में ये हो जाएगा माइनस का, इसमें करेंगे तो ये हो जाएगा vector A dot vector A cross में वेक्टर ए हो जाएगा, और उसके बाद ये हो जाएगा माइनस में, इसमें माइनस माइनस ये प्लस है, ठीक। तो ये है वेक्टर ए हो जाएगा, वेक्टर सी हो जाएगा, क्रॉस वेक्टर ए हो जाएगा, फिर उसके बाद हो जाएगा प्लस में, इसमें करेंगे तो माइनस में ये, क्योंकि बी माइनस में है तो हो जाएगा वेक्टर बी और dot vector B cross vector C हो जाएगा, और उसके बाद इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जीरो है, ठीक, और उसके बाद इसमें मल्टीप्लाई करेंगे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और ये हो जाएगा vector B vector B cross में वेक्टर ए हो जाएगा, और उसके बाद ये हो जाएगा प्लस में, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस में हो जाएगा vector B vector C vector A cross में हो जाएगा, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो इसको हम लोग सिंपल सा ए बी सी ऐसे लिख सकते हैं, और इसको लिख देंगे vector A vector B vector A, ठीक। उसके बाद प्लस में यहाँ पर लिखेंगे vector A vector C vector A हो जाएगा, और प्लस में इसको लिख सकते हैं vector B vector B vector C हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद प्लस में ये हो जाएगा vector B vector B vector A हो जाएगा, और उसके बाद माइनस में vector B vector C vector A हो जाएगा, ठीक। तो सिंपल से ये जीरो ये जीरो ये जीरो ये जीरो, ठीक। तो बचेगा क्या, बचेगा vector A vector B vector C बचेगा, और माइनस में ये बचेगा vector B vector C vector A बचेगा, ठीक। देखो इसको यहाँ पर लाएंगे माइनस हो जाएगा, फिर ए को हमें सबसे आगे लगे, ले जाना, ठीक। तो इसको यहाँ पर लाएंगे माइनस हो जाएगा, इसको यहाँ पर लाएंगे फिर माइनस हो जाएगा, ठीक, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा कुल मिलाकर ये। तो ये बन जाएगा vector A vector B vector C, ठीक। अब इसमें से इसको घटाएंगे, दोनों सेम है, जीरो हो जाएगा, ठीक, जीरो हो जाएगा, तो ये हमारा सिद्ध हो जाएगा, मतलब प्रूव्ड हो जाएगा, ठीक। तो इसी का हमें सिद्ध करना था, मतलब अगर जीरो आ गया तो मतलब एक समतली है, ठीक। तो अतः हम बोल सकते हैं कि अतः दिए गए जो सदिश थे, दिए गए जो सदिश थे वो एक समतलीय है, ठीक, एक समतलीय है, ठीक। तो I hope आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। देखो ये हमारा सवाल नंबर डी है, यहाँ पर सिद्ध करना है इसको, ठीक। तो एक समतलीय सिद्ध करना है, तो इसमें सिंपल से हम लोग लिखे, लिखेंगे इसको वेक्टर ए और वेक्टर बी प्लस में वेक्टर सी, और क्या है वेक्टर ए प्लस में वेक्टर बी प्लस में वेक्टर सी है, ठीक। तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख देंगे वेक्टर ए और डॉट में, और इसको काटो यहाँ पर, ठीक, और यहाँ पर लगा दो। अब यहाँ पर क्या हो जाए, तो ये इन दोनों को आ, मतलब कर देंगे हम लोग क्रॉस में, ठीक। तो प्लस है यहाँ पर, और क्रॉस में हो जाएगा vector A vector B vector C हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग इसमें आ, ऐसा करते हैं ना, वेक्टर बी से इसमें गुणा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, जब इसमें करेंगे तो जाएगा vector B cross vector A और प्लस में इसमें बी से करेंगे तो जाएगा वेक्टर बी वेक्टर बी और प्लस में इसमें करेंगे तो वेक्टर बी क्रॉस में वेक्टर सी हो जाएगा, प्लस में वेक्टर सी से इसमें सब में गुणा कर देंगे अब इसी तरीके से, तो वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर ए हो जाएगा, प्लस में वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर बी हो जाएगा, प्लस में वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। बारी बारी से यहाँ पर कर दिया, ठीक। देखो जो डबल वाले हैं उस मतलब कि डबल का मतलब समझ रहे हो ना, जो सेम है, ये जीरो ये जीरो, ठीक। बाकी अब ए से सब में करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा vector A dot vector B cross vector A, और इसमें तो करेंगे नहीं क्योंकि जीरो है, प्लस में इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जाएगा vector B cross vector C हो जाएगा और प्लस में ये हो जाएगा हमारा vector A dot vector C cross vector A हो जाएगा, प्लस में इसमें जब करेंगे तो ये हो जाएगा vector A dot vector C cross vector B और प्लस में आ, ये भी जीरो हो जाएगा, तो बस हो गया, ठीक, इतना है। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको हम लोग लिख सकते हैं कैसे, देखो इसको हम लोग लिख सकते हैं वेक्टर ए वेक्टर बी और वेक्टर ए, ठीक। और उसके बाद आ, इसको हम लोग लिख सकते हैं प्लस में वेक्टर ए वेक्टर बी और वेक्टर सी और उसके बाद प्लस में यहाँ पर इसको लिख सकते हैं vector A vector C vector A, ठीक। और इसके बाद प्लस में इसको लिख सकते हैं vector A vector C vector B, ठीक। अब देखो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो वेक्टर ए, इसमें भी वेक्टर ए तो पूरा जीरो हो जाएगा, बाकी और कहाँ पर इसमें, इसमें वेक्टर ए वेक्टर दो मतलब दोनों हैं तो ये भी जीरो ये भी जीरो, सिर्फ ये दोनों बचेंगे, ठीक। तो देखो इसको हम लोग जब यहाँ पर करेंगे, इसको यहाँ पर कर देंगे तो जीरो मतलब माइनस में हो जाएगा, तो हो जाएगा vector A vector B vector C हो जाएगा। और उसके बाद देखो इसका स्थान चेंज करेंगे तो इसको एक ही बार तो स्थान चेंज करना है, इसको यहाँ पर कर देंगे, इसको यहाँ पर कर देंगे, तो ये हो जाएगा vector A vector B vector C हो जाएगा, लेकिन माइनस हो जाएगा, ठीक। तो इसमें से इसको घटाएंगे जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो इसका मतलब ये भी एक समतलीय है, तो ये हमारा प्रूफ हो जाएगा, ठीक। तो अतः हम बोल सकते हैं अतः दिए गए दिए गए जो सदिश हैं मतलब वो क्या है, एक समतलीय है, ठीक, एक समतलीय है, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा प्रूफ। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर ई है और ये सवाल नंबर ई में क्या लिखा है, यदि ए बी सी यानी जहाँ पर दिया गया है ए बी सी मतलब इसके बराबर जीरो नहीं है, इसका मतलब कि यहाँ पर जो ए बी सी है ये एक समतली नहीं है, ठीक। आ, तो दिखाइए कि चार बिंदु जिनके स्थिति सदिश यहाँ पर ये दिए गए हैं, ये क्या है, स्थिति सदिश है। तो ये स्थिति जिनके हैं वो समतली हैं, ये चीज़ हमें सिद्ध करना, ठीक। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग मान लेते हैं, माना मूल बिंदु ओ है, माना मूल बिंदु ओ के सापेक्ष, ओ के सापेक्ष यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं कि ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ठीक। आ, तो यहाँ पर ए बी सी तथा डी के स्थिति सदिश, ठीक। तो इनके स्थिति यहाँ पर कितना हो जाएगा, स्थिति सदिश, तो ये हो जाएगा हमारा ओ ए, तो ओ ए हमारा पहला हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा टू ए और प्लस में थ्री बी वेक्टर और माइनस में सी वेक्टर, ठीक। उसके बाद ओ बी, तो ओ बी हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा vector A minus vector two, two vector और प्लस में थ्री सी वेक्टर, ठीक। उसके बाद ओ सी, तो ओ सी हमारा कितना हो जाएगा, तो ओ सी हो जाएगा हमारा थ्री ए वेक्टर ये है, ठीक। उसके बाद प्लस में फोर बी वेक्टर है और उसके बाद माइनस में टू सी वेक्टर है। उसके बाद ओ डी हमारा कितना हो जाएगा, तो ओ डी हो जाएगा यहाँ पर वेक्टर ए माइनस में छः वेक्टर बी हो जाएगा प्लस में छः वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें ए बी निकाल लेना है, ए सी निकाल लेना है और ए डी निकाल लेना है, ठीक। और उसके बाद उसका हम लोग जब त्रिगुणन निकाल लेंगे, अदिश त्रिगुणन निकालेंगे, अगर वो जीरो के बराबर आ गया तो समझ जाएंगे कि हाँ जो ये बिंदु दिए गए हैं ये आ, मतलब कि एक समतली है, नहीं तो नहीं है, ठीक। तो यहाँ पर निकालेंगे ए सी पहले, तो ए सी कितना हो जाएगा, ए बी निकालेंगे पहले, ठीक। तो O B minus O A हो जाएगा, ठीक। तो ये ओ बी हमारे पास कितना है, ये है वेक्टर ए माइनस में टू वेक्टर बी प्लस का थ्री वेक्टर सी हो जाएगा माइनस ओ ए हमारे पास कितना है, ये है टू ए वेक्टर माइनस में थ्री बी वेक्टर प्लस का हो जाएगा सी वेक्टर। इन सबके चिन्ह बदल जाएंगे, ठीक। तो यहाँ से इसको घटाएंगे कितना बचेगा, ये हो जाएगा माइनस का ए वेक्टर हो जाएगा और उसके बाद में यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस का ए वेक्टर हो जाएगा। फिर इसको इससे घटाएंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तीन दो पाँच बी वेक्टर हो जाएगा, तीन और प्लस में एक तो हो जाएगा फोर सी वेक्टर हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा ए बी। उसके बाद हम लोग निकालेंगे ए सी, तो ये कितना हो जाएगा, ओ सी माइनस में ओ ए हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा ओ सी हमारे पास है थ्री वेक्टर ए प्लस में फोर वेक्टर बी माइनस के टू वेक्टर सी हो जाएगा माइनस ओ ए कितना हो जाएगा, टू वेक्टर ए माइनस में थ्री वेक्टर बी प्लस हो जाएगा वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, इसमें से इसको घटाएंगे तो वेक्टर ए हो जाएगा और इसमें से इसको घटाएंगे प्लस का वेक्टर बी हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस का वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा। अब हम लोग यहाँ पर निकालेंगे इसी तरीके से वेक्टर ए डी, तो ये हो जाएगा ओ डी माइनस में ओ ए, तो ओ डी हमारे पास कितना है, वेक्टर ए माइनस में छः वेक्टर बी प्लस का छः वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक, माइनस का ओ ए, ओ ए हमारे पास कितना है, टू वेक्टर ए हो जाएगा, माइनस का थ्री वेक्टर बी हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर कितना हो जाएगा, माइनस का वेक्टर ए हो जाएगा, उसके बाद माइनस का छः तीन नौ वेक्टर बी हो जाएगा, और उसके बाद छः सात वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर वेक्टर ए बी हो गया, वेक्टर ए सी हो गया, वेक्टर ए डी हो गया, ठीक। तो यहाँ पर अब हम लोग इसका अदिश त्रिगुणन निकालेंगे, अगर वो जीरो के बराबर आ गया तो है ये, और नहीं तो नहीं है एक समतली, ठीक। तो ये हो जाएगा vector A B, vector A C, vector A D हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो तो देखो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा मतलब ए का यहाँ पर ए बी सी है ना, तो यहाँ पर ए का जो गुणांक है उसको आपको लेना है, ठीक। ए का गुणांक कितना है यहाँ पर माइनस का एक है, बी का गुणांक कितना है माइनस का पाँच है, उसके बाद सी का गुणांक कितना है प्लस का चार है, उसके बाद यहाँ पर इसका गुणांक कितना है एक है, इसका गुणांक एक है, माइनस का एक है, ठीक। उसके बाद इसमें देखेंगे तो माइनस का एक है और ये माइनस का नौ है और ये सात, ठीक, ये हो जाएगा। अब यहाँ पर कितना हो जाएगा, माइनस का एक हो जाएगा, तिरिया गुणा करेंगे तो सात एक नाम सात और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो माइनस का नौ एक नाम नौ हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस, देखो माइनस इसमें भी लगा है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, इसको इसमें गुणा करेंगे तो सात एक नाम सात हो जाएगा, माइनस इसको इसमें गुणा करेंगे तो माइनस माइनस प्लस ये माइनस का एक हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में आ, ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर, देखो इसको इसमें गुणा करेंगे तो माइनस का नौ हो जाएगा, बाकी इसको इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर, इसमें गुणा करेंगे तो माइनस माइनस प्लस नौ एक, एक हो जाएगा, ठीक है, करना में एक। उसके बाद उसके बाद यहाँ पर देखो आ, सात में से नौ घटाएंगे तो माइनस का चिन्ह बड़ा है तो माइनस का दो आएगा, ठीक, माइनस का दो आएगा तो इसमें गुणा करेंगे तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, दो का नाम दो हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में यहाँ पर सात में से घटाएंगे छः बचेगा और पाँच से गुणा कर देंगे तो छप्पन तीस हो जाएगा, ठीक। उसके बाद और यहाँ पर हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा नौ में से एक घटाएंगे तो माइनस का आठ आ जाएगा, ये प्लस का है तो माइनस प्लस बराबर माइनस हो जाता है, तो आठ चौक कितना हो जाएगा बत्तीस हो जाएगा, ठीक, माइनस का बत्तीस हो जाएगा बराबर तीस दो कितना हो जाएगा बत्तीस और ये हो जाएगा माइनस बत्तीस, बत्तीस माइनस बत्तीस बराबर जीरो, ठीक, जीरो हो गया। अतः मतलब इसका वैल्यू कितना आ गया जीरो आ गया। अतः हम बोल सकते हैं, अतः आ, या फिर बोल सकते हैं ऐसे, चूंकि जो सदिश यहाँ पर वेक्टर ए बी है और ए सी है तथा ए डी है, ये क्या है एक समतली है, एक समतली है। अतः हम बोल सकते हैं, अतः बिंदु जो ए बी सी हमने माना था, ए बी सी तथा डी, जिनके जिनके स्थिति सदिश दिए गए हैं, जिनके स्थिति सदिश दिए गए दिए गए हैं वो क्या है, समतलीय हैं, ठीक, वो समतलीय हैं, ठीक। तो आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर पंद्रह सवाल है, आखिरी मतलब नंबर सवाल है। तो यहाँ पर लिखा है यदि बिंदुओं ए बी सी के स्थिति सदिश क्रमशः vector A vector B vector C है तो सिद्ध कीजिए कि vector A cross vector B plus में vector B cross vector C plus में vector C cross vector A समतल A B A B C पर लंब है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग मान लेते हैं, माना मूल बिंदु हमारा क्या है, ओ है, ठीक, मूल बिंदु ओ है। अगर मूल बिंदु ओ है तो यहाँ पर वेक्टर ए बी अगर हम लोग निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ओ ए हो जाएगा, ओ बी हो जाएगा, ओ सी हो जाएगा, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, ओ बी माइनस में ओ ए होता है, तो ये हो जाएगा वेक्टर बी माइनस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक, क्योंकि ओ बी हमारा क्या है, ये है, ओ, ओ ये है और ये ओ सी है, ठीक। उसके बाद यहाँ पर निकालेंगे ए सी, तो ए सी कितना हो जाएगा, तो ए सी हो जाएगा हमारा ओ सी माइनस में ओ ए, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, वेक्टर सी माइनस का वेक्टर ए। उसके बाद ए डी निकालेंगे तो ए डी कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ पर ओ डी माइनस में ओ ए, तो ये हो जाएगा वेक्टर डी माइनस में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। तो देखो यहाँ पर ये जो दिया गया है इसको हम लोग क्या करेंगे, ये क्या बोल रहा है कि समतल ए बी सी पर लंब है, यानी इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको एक बार इसके साथ देखो लंब होने कंडीशन क्या होता है, लंब होने कंडीशन होता है जैसे वेक्टर ए वेक्टर बी अगर लंब है तो इसको हम लिख सकते हैं वेक्टर ए डॉट में वेक्टर बी। जब डॉट वाला हम लोग पढ़ रहे थे वहां पर क्या यही बताया था ना कि बराबर जीरो हो, अगर वेक्टर ए वेक्टर बी का डॉट प्रोडक्ट अगर जीरो हो तो वो क्या होता है, लंब होता है, ठीक। तो लंब होने की ये कंडीशन था डॉट में। तो ये हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इसको और इसके साथ डॉट प्रोडक्ट अगर इसका जीरो आ गया तो इसका मतलब ये, और उसके बाद फिर इसके इसको बराबर निकालेंगे, फिर उसके बाद इसका डॉट प्रोडक्ट इसके साथ निकालेंगे, अगर तीनों का जीरो आ गया तो इसका मतलब ये समतल ए बी सी पर लंब है, ठीक। तो जब हम लोग देखो इसका चलो यहाँ पर निकालते हैं डॉट प्रोडक्ट, अगर जीरो आ गया तो समझ जाते समझ जाते हैं फिर हम लोग कि हाँ ये लंब है, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आ, ये है vector A cross vector B plus में vector B cross vector C plus में vector C cross vector A है, और इसका डॉट प्रोडक्ट किसके साथ निकालना हमें, ए बी सी के साथ, ठीक। तो ए बी बराबर कितना है, वेक्टर बी है माइनस का वेक्टर ए है, ठीक। और यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे, अगर ये जीरो के बराबर आ गया तब तो फिर सिद्ध हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो जाएगा vector B vector vector A और यहाँ पर डॉट और यहाँ पर डॉट में हो जाएगा वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। वेक्टर बी से पहले करेंगे तो वेक्टर बी हो जाएगा, उसके बाद प्लस में इसी तरीके से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो जाएगा vector B cross vector C dot में वेक्टर बी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में इसमें करेंगे तो हो जाएगा vector C cross vector A और डॉट में वेक्टर बी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर माइनस लगाएंगे, अब सब में ए से बारी बारी गुणा करेंगे, ठीक। तो हो जाएगा vector A cross vector B ये है, और इसमें जब डॉट गुणन करेंगे तो हो जाएगा वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद माइनस में ये हो जाएगा, इसमें जब करेंगे तो हो जाएगा vector B cross vector C और डॉट में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद जब हम लोग इसमें करेंगे तो यहाँ पर vector C cross vector A हो जाएगा, डॉट में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। अब देखो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं, अगर अदिश त्रिगुणन के रूप में लिखेंगे तो यह हो जाएगा वेक्टर ए वेक्टर बी और ये भी वेक्टर ए वेक्टर बी है, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं। और प्लस में इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको लिखेंगे vector B vector C vector D लिखेंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ पर क्या है, प्लस में है, इसको हम लोग लिख सकते हैं वेक्टर सी वेक्टर ए लिख सकते हैं, वेक्टर बी लिख सकते हैं, ठीक। उसके बाद माइनस में यहाँ पर इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं vector A vector B vector A लिख सकते हैं। उसके बाद माइनस में इसको कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे vector A vector B vector C और उसके बाद ये हो जाएगा हमारा vector C vector A vector A हो जाएगा, ठीक। तो देखो जिसमें डबल डबल है वो जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो और ये भी जीरो, ये ये नहीं होगा, ठीक, और ये भी जीरो और ये भी जीरो, ठीक। तो क्या क्या बचेगा, ये बचेगा, ये बचेगा, ठीक। तो बचेगा हमारा vector C vector A vector B बचेगा और उसके बाद ये हो जाएगा माइनस में vector B vector C vector A बचेगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर हम लोग सी इसको कैसे करेंगे, तो देखो ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस सी को सबसे पहले हम लोग यहाँ पर भेजेंगे तो जाएगा सी और बी हो जाएगा, माइनस लग जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये हो जाएगा वेक्टर ए, ठीक। और उसके बाद हम लोग वेक्टर ए को यहाँ पर करेंगे, वेक्टर बी को यहाँ पर करेंगे, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस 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 हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये हो जाएगा वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद वेक्टर ए हो जाएगा, वेक्टर बी हो जाएगा, ठीक। तो यानी कि कहने का मतलब इसके स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं, इसके स्थान पर लिख सकते हैं वेक्टर बी वेक्टर बी हो जाएगा, ठीक है। वेक्टर बी है और ये वेक्टर ए है, और ये हो जाएगा माइनस का वेक्टर सी हो जाएगा, वेक्टर ए हो जाएगा, माइनस उसके बाद वेक्टर बी हो जाएगा, ठीक। तो इसमें से इसको घटा देंगे, जीरो हो जाएगा, ठीक, क्योंकि सेम है, ठीक। तो ये हो जाएगा जीरो। इसी तरीके से जब हम लोग निकालेंगे तो जब हम लोग यहाँ पर देखो जीरो आ गया ना, इसका मतलब लंब है, ठीक। तो इसी तरीके से हम लोग जब इसको इसमें डॉट गुणन करेंगे और अगर जीरो के बराबर ये भी आ गया तो यानी ये भी लंब है, और ये भी इस पर इस मतलब इसमें भी डॉट गुणन करके निकालेंगे, अगर जीरो आ गया तो वो भी लंब है। तो अगर हम लोग यहाँ पर निकालेंगे, चलो इसको भी निकाल लेते हैं।
तो ये है वेक्टर ए है vector cross vector B plus में vector B cross vector C plus में वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर ए, ठीक। इसको डॉट गुणन करना हमें ए सी के साथ, ठीक। तो ए सी के बराबर कितना है, वेक्टर सी है और उसके बाद माइनस का वेक्टर ए है, ठीक, बराबर का जीरो है, बराबर का जीरो नहीं है, जीरो लाना, ठीक। तो अगर इसका डॉट प्रोडक्ट अगर जीरो आ गया तो फिर ये भी हो जाएगा, ठीक। तो ये इसमें इसमें करेंगे तो वेक्टर ए हो जाएगा क्रॉस वेक्टर बी हो जाएगा डॉट वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद ये हो जाएगा vector B cross vector C और डॉट में वेक्टर सी हो जाएगा, उसके बाद प्लस में वेक्टर सी क्रॉस में वेक्टर ए और यहाँ पर डॉट में वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में वेक्टर ए से माइनस में वेक्टर सी ए से सब में गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, इसमें इसमें करेंगे तो ये हो जाएगा vector A cross vector B और यहाँ पर डॉट में हो जाएगा वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस इसमें करेंगे तो वेक्टर बी हो जाएगा क्रॉस वेक्टर सी हो जाएगा और डॉट में वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस इसमें गुणा करेंगे तो जाएगा vector C cross vector A और डॉट में हो जाएगा वेक्टर ए हो जाएगा, ठीक। तो अब इसको हम लोग यहाँ पर लिखते हैं अदिश त्रिगुणन के रूप में, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा वेक्टर ए वेक्टर बी, ठीक, और उसके बाद वेक्टर सी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में इसको लिखेंगे वेक्टर बी वेक्टर सी और वेक्टर सी, ठीक, और प्लस में इसको लिख सकते हैं vector C vector A vector C, उसके बाद माइनस में इसको लिखेंगे vector A vector B vector A, ठीक, और उसके बाद माइनस में इसको लिख सकते हैं vector B vector C vector A, और ये हो जाएगा हमारा माइनस में vector C vector A vector A, ठीक। तो देखो ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, जीरो नहीं होगा, ठीक, इसमें डबल नहीं है, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, बचेगा क्या, बचेगा सिर्फ यहाँ पर आ, vector A vector B vector C बचेगा और उसके बाद माइनस में ये बचेगा वेक्टर बी और वेक्टर सी बचेगा, वेक्टर ए बचेगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वेक्टर ए वेक्टर बी और वेक्टर सी हो जाएगा। अब देखो इसको यहाँ पर ले आएंगे तो माइनस हो जाएगा, फिर यहाँ पर ले जाएंगे फिर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक, यानी ये ऐसे ही रहेगा जैसे है, ठीक। तो vector A vector B vector C हो जाएगा, इसमें से इसको घटा देंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक। तो मतलब देख सकते हैं हम यहाँ पर ये भी जीरो आ गया। इसी प्रकार से अगर हम लोग यहाँ पर इसको निकालेंगे, मतलब इसको और इसके साथ डॉट गुणन करेंगे तो ये भी जीरो आ जाएगा, ठीक, क्योंकि दोनों जीरो आ गए तो ये भी जीरो आ जाएगा, ठीक। तो आप इसको कर लेना, ठीक। तो देखो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो मतलब इन दोनों का क्रॉस, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट भी यहाँ पर जीरो आ जाएगा, ठीक। तो जीरो आ जाएगा, इसका मतलब ये सब इन ये तीनों पर क्या है, लंब है, ठीक, ये जो दिया गया है, ठीक। इसको चलो अच्छा हम लोग इसको मान लेते हैं, आ, चलो इसको वेक्टर डी के बराबर मान लो, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा वेक्टर ए वेक्टर बी और vector B cross vector C plus में vector C cross vector A बराबर वेक्टर डी मान लेते हैं, ठीक। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये जो वेक्टर डी है, यहाँ पर जो सदिश वेक्टर डी है ये क्या है, ये vector A B, vector A C तथा वेक्टर ए डी पर लंब है, लंब है, ठीक। तो अगर ये इस पर लंब है तो ये क्या है, vector A B, vector A C, vector A D, ये A B, A B C समतल पर ही तो ये तीनों हैं, और इन तीनों पर ये भी जो वेक्टर डी है, मतलब ये जो है ये इन तीनों पर लंब है, तो इसका मतलब ये समतल जो ए बी सी है उस पर भी लंब होगा, ठीक, क्योंकि ये जो है, ये जो तीनों सदिश हैं ये कहाँ पर हैं, ये समतल ए बी सी पर ही तो हैं, तो अगर इस पर लंब है तो उस पर भी लंब होगा, ठीक। अतः हम बोल सकते हैं, अतः जो सदिश डी है, सदिश सदिश डी का मतलब ये जो है, ठीक, सदिश डी है ये क्या है, समतल, समतल ए बी सी पर भी लंब है, ठीक। तो इसी चीज़ को हमें प्रूव करना था कि ये जो है ये समतल ए बी सी पर लंब है, ठीक। इसी चीज़ को हमें मतलब प्रूव करना था। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए फिर मिलते हैं अगले प्रश्नावली में। इस प्रश्नावली में बस इतने ही सवाल थे। अब ये आपका जो वेक्टर वाला चैप्टर है ये समाप्त हो चुका है। आई होप आप समझ गए होंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर डेली इस तरह के एजुकेशनल वीडियो मिलते रहते हैं। और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को तो वीडियो को लाइक कर दें। सो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। So thanks for watching and see again in next video.